Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग reproductive system का नेक्स्ट लेक्चर, यानी कि chapter number, lecture number four. Lecture number four में हम इसको खत्म कर सकते थे बेटा, लेकिन ये लेक्चर फिर बहुत लंबा हो जाता, तो इसको मैंने एक छोटा सा टॉपिक जो पार्चुरेशन रह जाता है वो next chapter number, lecture number five में बना दिया है। तो अब जो इसमें reproductive system में जो हम पार्ट पढ़ने वाले हैं pregnancy, सब लोग इससे अच्छी तरह वाकिफ हैं, इसकी स्टेजेस से भी काफी लोग अच्छे से वाकिफ होंगे, लेकिन साइंटिफिकली किन टर्म्स के साथ हमें आंसर लिखना है वो टर्म्स आज यहां पर अच्छे से समझ जाओगे। कॉपी पेन लेके बैठना पक्के से, है ना, क्योंकि बेटा टॉपिक ही ऐसा है। कॉपी पेन लेके नहीं बैठोगे, कुछ चीजें मार्क करते हुए नहीं चलोगे, कुछ टर्म्स को नोट करते हुए नहीं चलोगे, तो लेक्चर को बार-बार देखना पड़ेगा, तो तुम लोगों का ही टाइम वेस्ट होगा। अभी लेके बैठे एक ही बार में, ठीक है ना, जिससे कि क्या है अभी साथ के साथ उसका मीनिंग वगैरह सब लिखते चलेंगे और स्टेप को समझ लेंगे। अगर हाँ बार-बार देखने की इच्छा है वीडियो तो बार-बार देखो, अदरवाइज पहली बार में कॉपी पेन लेके बैठोगे तो दोबारा से लेक्चर देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। ओके, शुरू करें, आ जाओ। तो pregnancy हम अच्छे से वाकिफ हैं इस टर्म से। pregnancy क्या होती है कि जब एक बेबी फीमेल के द्वारा अपने गर्भ में धारण कर लेती है, यानी सीधी सी बात है एक बेबी जब यूट्रस में आके ग्रो करता है तो pregnancy कहलाती है। तो इसकी शुरुआत कहां से हो रही है? तो शुरुआत हम सबको पता है फैलोपियन ट्यूब में जब ओवम स्पर्म के द्वारा फर्टिलाइज हो जाता है, याद आ रहा है, ठीक है, वो fertilization प्रोसेस भी हम यहाँ पे डिटेल में समझेंगे। तो शुरुआत में आते हैं, पढ़ते हैं पहले क्या, pregnancy. तो pregnancy क्या है? Pregnancy is a sequence of events. एक इवेंट्स का एक घटना चक्र है, एक के बाद एक घटनाएं घटती हैं और उसमें बहुत सारी घटनाएं हमें यहां पर समझनी है। That begins with fertilization, जिसकी शुरुआत कहां से होती है? fertilization. fertilization क्या होता है? fertilization क्या होता है? ओवम प्लस स्पर्म का आपस में मिल जाना, जिसे हम फ्यूजन भी कहते हैं। ओवम और स्पर्म का फ्यूजन होना, ये ओवम है और ये स्पर्म चलता हुआ आ रहा है और आकर के इसमें फ्यूज हो जाएगा, इससे मिल जाएगा, that is called fertilization. ठीक है, शुरुआत होती है इसकी fertilization से, प्रोसीड्स टू implantation, उसके बाद होता है implantation. जो जाइगोट, ओवम प्लस स्पर्म जब आपस में मिल जाएंगे तो क्या फॉर्म होता है? जाइगोट। अब यही जाइगोट जो कि एक सिंगल सेल है, जाइगोट क्या होता है? Single cell. जाइगोट एक क्या है? सिंगल सेल है। यही एक जाइगोट, एक सेल, इमेजिन करो एक नाइन मंथ का बेबी जो साढ़े तीन किलो से लेकर के पांच किलो तक के होते हैं, इतने कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये एक सेल, एक जाइगोट, ठीक है ना। तो इस जाइगोट का implantation होगा। फिर स्टार्टिंग का जो स्टेज होती है लगभग दो महीने, मतलब fertilization के बाद हम कह सकते हैं डे वन से लेकर के स्टार्टिंग के शुरुआत का पहला दिन से लेकर के टू मंथ, या हम लोग कहें स्टार्टिंग के एट वीक्स, आठ हफ्ते का मतलब भी एक महीने में चार हफ्ते होते हैं, तो आठ हफ्ते का मतलब भी दो महीने हो गया। स्टार्टिंग के दो महीने जो होता है उसको हम लोग भ्रूण कहते हैं, है ना, भ्रूण हत्या सुना होगा, तो डेट इज कॉल्ड एम्ब्रियो। इसको हम लोग क्या कहते हैं? एम्ब्रियो। बात समझ में आ रही है? तो किस तरह से ये एम्ब्रियो डेवलप करेगा, ठीक है। एंड फीटल डेवलपमेंट, उसके बाद आठवें वीक से लेकर के आगे नेक्स्ट जो आगे नाइन्थ महीने जब तक डिलीवरी नहीं होती है, उसके बाद इस दो महीने के बाद हम लोग उसको क्या कहना शुरू कर देते हैं? फीटस कहना शुरू कर देते हैं या फीटल, है ना। एम्ब्रियो, एम्ब्रियो के बाद हम उसको क्या कहते हैं? फीटस कहते हैं। क्या कहते हैं? फीटस कहते हैं। Okay, and ideally ends with birth about thirty eight weeks. और आखिरकार इस फीटस को फाइनली क्या हो गया, एक ह्यूमन बन गया, जो कि थर्टी एट वीक, अड़तीस हफ्तों बाद, अगर हम डे वन से शुरू करें, ठीक है, fertilization के, तो अड़तीस हफ्ते बाद एक कंप्लीट बेबी बन जाता है, या फिर forty weeks after the month last menstrual period. बेटा ये देखो, ये होता है यहां पर आ, दो हफ्ते का मतलब कि लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड जब होता है तो उसके बाद अगला मेंस्ट्रुअल पीरियड कब आता है, लगभग एक साइकिल होती है, ठीक है ना। तो इसीलिए यहां पर क्या है, ये अड़तीस है ना और ये चालीस, तो दो हफ्ते और जुड़ जाते हैं उसमें। अगर हम मेंस्ट्रुएशन पीरियड से साइकिल को देखेंगे तो चालीस वीक है, और fertilization से अगर हम बात करेंगे तो थर्टी एट वीक है। क्लियर है? ओके, आगे आते हैं। अब है हमारे पास तो pregnancy की वाली बात समझ में आ गई होगी, क्लियर है pregnancy. नेक्स्ट टर्म है हमारे पास डेवलपमेंट बायोलॉजी, ठीक है ना। तो ये एक टर्मिनोलॉजी आ जाती है। Development biology is the study of the sequence of events from fertilization of secondary oocyte. Secondary oocyte याद आया, प्राइमरी oocyte जो ग्राफियन फॉलिकल से निकलता है, फिर सेकेंडरी oocyte जो मियोसिस टू हो जाती है उसके बाद जो बनता है, ये याद है। By sperm cells to the formation of an adult organism, यानी कि सीधी सी बात है, डे वन जब fertilization हो गया और फिर डिलीवरी होने तक जो पूरी जो स्टडी की जाती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेवलपमेंट बायोलॉजी कहते हैं। Okay, from fertilization to first eight week, जो पहले आठ हफ्ते यानी कि दो महीने की बात करें, डेवलपमेंट कॉल्ड एम्ब्रियोनिक पीरियड, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्ब्रियोनिक पीरियड। एम्ब्रियो होता है, भ्रूण होता है, and developing human is called embryo. और वो जो ह्यूमन ग्रो कर रहा है स्टार्टिंग के दो महीने में, उसको हम लोग एम्ब्रियो कहते हैं। Embryology is the study of development from the fertilized egg to first eight week. जब वो एग फर्टिलाइज हुआ वहां से लेकर के स्टार्टिंग के आठ हफ्ते, ठीक है ना, वो एम्ब्रियोलॉजी कहलाती है। The fetal period, foetus begins with, यहां बेटा बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, हम एम्ब्रियो कब बोलें, हम फीटस कब बोलें, ठीक है, समझ लो। The fetal period begins with ninth week, आठवें के बाद नाइन्थ हफ्ता लगता है, ninth week and continues until birth, और जब तक बर्थ नहीं हो जाता है तब तक हम उसे फीटस बोलेंगे। ड्यूरिंग दिस टाइम, इस समय the developing human is called foetus, और ये जो समय है आठवें हफ्ते से लेकर के लास्ट जब तक बर्थ नहीं हो जाता है बच्चे का, तब तक हम उसे क्या बोलते हैं, फीटस बोलते हैं। क्लियर है? अब एक टर्म और आता है प्री नेटल, ये वर्ड भी आएगा बार बार, प्री नेटल डेवलपमेंट। तो प्री नेटल का मतलब क्या होता है, is the time for fertilization, time from fertilization to birth and include, यानी कि fertilization से लेकर के, यानी कि वो डे वन जब स्पर्म और ओवम का fertilization हुआ तब से लेकर के बर्थ तक का समय प्री नेटल डेवलपमेंट कहलाता है। पूरा कंबाइंड आ गया इसके अंदर, ठीक है ना। Includes both the embryonic and fetal period, इसके अंदर दोनों आ जाते हैं, यानी कि प्री नेटल डेवलपमेंट के अंदर एम्ब्रियोनिक और फीटल पीरियड दोनों आ जाएंगे। क्लियर है? Prenatal development is divided into periods of three calendars month, तीन कैलेंडर महीने के, है ना, कंटिन्यूस वे में जब पढ़े जाएंगे, है ना, देखे जाएंगे तो, uh, divided into periods of three calendar month, तीन तीन तीन, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ट्राइमेस्टर भी कहते हैं। नौ महीने होते हैं तो तीन तीन महीने को हमने तोड़ लिया तो उसे क्या बना लिया, ट्राइमेस्टर कह लिया। तो क्या रहे हैं क्या, the first trimester the most critical stage of development, शुरुआती स्टेज होती है, सबसे क्रिटिकल होती है, क्रिटिकल मतलब यही सबसे निर्णायक होती है। All of the major organ systems begins to form, जितने भी मेजर ऑर्गन सिस्टम होते हैं, हार्ट, किडनी, लीवर, इनकी शुरुआत हो रही होती है, तो बड़ा क्रिटिकल स्टेज होती है ये। सेकेंड ट्राइमेस्टर यानी कि चौथे महीने से लेकर के छठा महीना, is characterized by nearly complete development of organ system. ध्यान रखना, पहला ट्राइमेस्टर की निशानी क्या है, अ, begin, begin of organ system, organ system बनना शुरू हो रहे हैं, यहां पर कंप्लीट हो रहे हैं, नियरली, लगभग, ठीक है। By the end of this stage the foetus assume distinctly human feature, ठीक है ना, जितने भी ह्यूमन फीचर होते हैं, आंख, नाक, कान, उंगलियां, वो लगभग क्या है, दिखने लग जाते हैं। By the end of this stage, इस स्टेज के अंत में आते आते the foetus assumes, foetus assume कर लेता है लगभग लगभग उसके अंदर डिस्टिंक्टिवली अलग अलग कैरेक्टर जो ह्यूमंस के होते हैं, ह्यूमन फीचर के होते हैं, नाक, कान, गला, गला बोल रहा हूं, उंगलियां हैं, पैर, वो सब दिखने लग जाते हैं उसके अंदर।
थर्ड ट्राइमेस्टर इसमें क्या हो रहा है? Represent a period of rapid fetal growth. Organ बन गया, सब कुछ हो गया, अब उसकी पूरी बॉडी बढ़ेगी, ठीक है। सोचो एक छोटे सी चीजों में हाथ पैर आंख सब निकल आए हैं, अब वो हल्का सा बड़ा हो रहा है, ठीक है, ग्रो कर रहा है। तो यहां पर एक तरह से कह लो बॉडी का साइज बढ़ना स्टार्ट होता है, ठीक है। Rapid fetal growth in which the weight of the foetus doubles, यानी कि आखिरी तीसरे महीने में वेट लगभग दुगना हो जाता है, ठीक है। During the early stage of this period, इस, इस पीरियड के अर्ली स्टेज में यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर के शुरुआत में most of the organ system become fully functional, वो लगभग सारे के सारे चालू भी हो जाते हैं, है ना। सुना होगा ना, हम लोग बोलते हैं कि बच्चे ने पेट में पेशाब कर दी, टट्टी कर दी, इस तरह सुनते होंगे कि उसकी वजह से ऑपरेशन करना पड़ गया, तो होता है इस तरीके से, ठीक है। सारे फंक्शंस क्या हो जाते हैं, चालू हो जाते हैं, उसके जितने भी ऑर्गन्स वाले पार्ट हैं वो अपना काम करना शुरू कर देते हैं। हार्ट सबसे पहले बन जाता है, वो अपना सबसे पहले काम करना शुरू कर देते हैं, देखेंगे अभी। तो ये बात समझ में आई, हमने शुरुआत में pregnancy को समझने की कोशिश की कि एम्ब्रियो क्या है, फीटस क्या है, ट्राइमेस्टर्स क्या होते हैं, ठीक है। तीन तीन महीने में किस ट्राइमेस्टर में क्या चीज ग्रो कर रही है मार्क कर लेंगे। कॉपी पेन लेके बैठे हैं ना पक्के से, पानी लेके बैठे हो, जरूरत पड़ेगी अभी, ठीक है ना। <laughs> आगे आते हैं, ठीक है बेटा। फिर कह रहा हूं ध्यान से, इसके अंदर टर्मिनोलॉजी बहुत जरूरी है। टर्मिनोलॉजी अगर मिस कर दी तो चैप्टर हाथ से चला जाएगा। अब हम शुरुआत करते हैं अपना सबसे पहला स्टेप, स्टेप वन क्या है, fertilization, है ना। जस्ट लिख दिया मैंने। सबसे पहले शुरुआत तो fertilization से होगी। fertilization क्या है? Fertilization is a complex multi step process, ठीक है, कॉम्प्लेक्स मल्टी स्टेप प्रोसेस है that is complete in 24 our. इसको भी पूरा होने में लगभग 24 घंटे लग जाते हैं। The sperm from male meets, मतलब मिलता है, and ovum from a female, female के ओवम से फैलोपियन ट्यूब में मिलता है, एंड फॉर्म्स अ जाइगोट, और क्या बना लेता है, zygote. This is the point in which pregnancy begins. Fertilization होते ही pregnancy शुरुआत हो जाती है, यानी pregnancy शुरू हो जाती है। थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर बना के तुम्हें समझाना चाहूं तो ये देखो, ठीक है ना, ये देखो तो है क्या, यहां से ओवम था, ये निकल के यहां आ गया, यहां आ गया, ठीक है। क्वाइटस हुआ होगा, उसकी वजह से यहां पर स्पर्म होंगे, ये स्पर्म इस तरीके से यहां पर आएगा, यहां पर आएगा, और ये ओवम यहां पर आ गया, और ये स्पर्म इससे फ्यूज कर जाएगा। जैसे ही ये इससे फ्यूज करेगा फैलोपियन ट्यूब में, ये क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा, है ना। ये किनारे का तो दिख रहा है तुम लोगों को, ठीक है। ये क्या बन गया, जाइगोट बन गया। क्लियर है बातें? जाइगोट का मतलब दोनों का आपस में फ्यूज हो जाना।
This is fertilization, simple. और यहीं से हमारी pregnancy की शुरुआत हो जाती है। क्लियर है? अब यहाँ पर ना बेटा कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, क्योंकि नॉर्मल तो हो गया pregnancy, ठीक है, लेकिन क्योंकि हम लोग थोड़ा सा डिटेल पढ़ रहे हैं यहाँ पर, है ना, डिप्लोमा या डिग्री वाले कोर्सेज होते हैं, तो यहाँ पर एक टर्म आता है capaciation, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। क्या होता है capaciation? Capaciation हम लोग कह सकते हैं एक तरह से ऊपर की परत का हटना। Capaciation क्या होता है? ऐसे हम करें capaciation तो ऊपर धड़ का अलग हो जाना, जो ऊपर की कोई चीज होती है ना उसका हट जाना, that is called capacitation. तो किसके ऊपर की चीज हट जाएगी? स्पर्म के ऊपर एक लेयर सी रहती है, वो हट जाती है। एक्चुअली हटना जरूरी है उसका, देखते हैं, ठीक है। Capaciation का सिंपल मतलब क्या हो गया, एक तरह से हम समझ सकते हैं, देखो हम यहाँ पे समझ पा रहे हैं कि जब एपिडिडाइमस में स्पर्म होता है तो कुछ ये ऐसा होता है, जब सेमिनल प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, अ, सेमिनल प्लाज्मा से मिल जाता है तो इसके ऊपर एक लेयर सी चढ़ जाती है ये, ठीक है ना। और जब ये फीमेल ट्रैक्ट में पहुँच गया तो अब इसके ऊपर की ये वाली लेयर सारी गायब हो गई है, जिससे कि क्या करेगा ये आगे अपना काम कर पाएगा। अगर ये लेयर चढ़ी रहेगी तो इसके अंदर का न्यूक्लियस वगैरह नहीं निकलेगा, इसके अंदर जो एक्रोसोम एंजाइम होते हैं वो काम नहीं कर पाएँगे। तो इसके ऊपर की एक लेयर होती है जो इसको मजबूत बना के रखती है, वो हटना जरूरी है, वो हट जाती है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, capaciation कहते हैं। समझो, it is a series of functional changes, ठीक है, यह एक फंक्शनल चेंजेस, फंक्शनल चेंज है, सीरीज है, एक घटनाक्रम है एक, that cause the sperm's tail to beat even more vigorously. दो घटनाएँ घट रही हैं यहाँ पर। And prepare its plasma membrane to fuse with the oocytes plasma membrane. दो चीजें हो रही हैं, एक तो जो स्पर्म का टेल है ना उसको बहुत तेजी से ऐसे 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 करके मूव करना पड़ेगा ना, मछली ऐसे ऐसे करके चलती है तभी तो आगे बढ़ती है, इसका टेल जब ऐसे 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 करके चलेगा तो वो आगे बढ़ेगा, है ना। जब मान लो ये टेल है और ये इसका मुँह है, ये ऐसे ऐसे करके आगे बढ़ रहा है, ये टेल ऐसे ऐसे चलेगा तो ये आगे बढ़ रहा है, ठीक है ना। तो टेल का मूव करना बहुत जरूरी है। जब टेल मूव करेगा तो इसको आगे जो सर है ना इसको आगे ढकेलेगा ये, जब ये आगे ढकेलेगा तो ये कहां घुसेगा जा करके, ओवम के अंदर। सुनो बात को अब, विगरसली मतलब बहुत तेज, प्रिपेयर इट्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और जो इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ऊपर का, ठीक है ना, उसको तैयार करता है कि वो ऊसाइट्स के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज करे, मिल सके। During capacitation sperms are acted on by secretions in the female reproductive tract. Female का जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है, आ, जो यूट्रस है, फैलोपियन ट्यूब है, वहाँ पर जो कुछ सिक्रीशंस होते हैं, कुछ फ्लूइड होते हैं, उनके साथ वो इंटरेक्ट करता है। That result in the removal of cholesterol, glycoprotein and proteins from the plasma membrane and, uh, plasma membrane around the head of the sperm cell. उसके हेड के आसपास क्या-क्या मौजूद है, कोलेस्ट्रॉल, ग्लाइकोप्रोटीन एंड प्रोटीन्स की लेयर एक होती है, उसको क्या करते हैं, ये हटा देते हैं। This is called capacitation. वो लेयर जो ऊपर की परत है ये हट जाती है, ठीक है।
Around the head of the sperm cell, it destabilizes the acrosome membrane so that it can penetrate the egg and increase the motility of sperm by certain chemical changes. या हम यूं कह सकते हैं, ये जो ऊपर का पार्ट हटा है ना, इसकी वजह से हुआ क्या है, यहाँ पर स्पर्म का अगर एग्जैक्ट स्ट्रक्चर तुम लोगों को याद हो तो ये कुछ इस टाइप से रहता है, है ना, देखा होगा। तो यहाँ पर क्या भरा होता है, ये तो नीचे न्यूक्लियस हो गया, यहाँ पर क्या है, एक्रोसोम। एक्रोसोम के अंदर तो एंजाइम पाए जाते हैं जो आगे जाकर के ओवम के अंदर छेद करेंगे। तो ये जो ऊपर की लेयर हटती है ना, यहाँ से ये लेयर हट रही है, इससे क्या हो रहा है कि एक्रोसोम इजीली बाहर निकल पाएगा। तो वही कह रहा है, it destabilises the acrosome membrane. Acrosome के ऊपर की जो मेम्ब्रेन है उसको डिस्टेबलाइज कर दिया कि कब, जब capacitation प्रोसेस हो रही है, जिसकी वजह से ये एक्रोसोम इजीली बाहर निकल के आ पाएंगे। क्लियर है बातें? और साथ साथ में दूसरी चीज क्या हो रही है, मोटिलिटी ऑफ स्पर्म। स्पर्म की मोटिलिटी यानी कि उसके टेल को बहुत तेज मोशन मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस तरीके से capacitation में दो घटनाएं घट रही हैं। Capacitation में दो घटनाएं घट रही हैं, कौन-कौन सी? एक तो एक्रोसोम जो है वो उसके ऊपर की मेम्ब्रेन हट जाएगी, और दूसरा जो इसका टेल है वो बहुत तेजी से मूव करने लगेगा। दो पॉइंट लिख लोगे ये, ठीक है ना। तो capacitation हो गया जो कि जरूरी प्रोसेस है। आगे आते हैं, अब क्या कह रहा है ये आगे, only capacitated sperms are capable of being attracted by the responding attracted by and responding to chemical factors produced by surrounding cells of ovulated oocyte. अब मान लो ये फैलोपियन ट्यूब है सपोज, और ये क्या है, ओवम है, ठीक है। अब यहां पर बहुत सारे स्पर्म है, क्लियर है। मान लो ये वाला स्पर्म तो जो है वो कैपासिएटेड है, capacitation इसका हो गया है, इन दोनों का capacitation नहीं हुआ है। तो ये दो स्पर्म यहां पहुंचने के बावजूद इस ओवम के द्वारा अट्रैक्ट नहीं किए जाएंगे। इस ओवम के द्वारा कौन सा स्पर्म अट्रैक्ट होगा? केवल वो स्पर्म अट्रैक्ट होगा जिसका capacitation हो गया है। क्लियर है? Only capacitated sperm, one marks question बन सकता है, which sperm is attracted by ovum. तो only capacitated sperms are capable of being attracted by, attract किया जाएगा, and responding to chemical factors produced by surrounding cells of the ovulated oocyte. इसके द्वारा जो इसके बाहर केमिकल सिक्रीट किया गया है उस केमिकल के द्वारा केवल यही स्पर्म क्या होगा, कैपासिटेड स्पर्म है वही केवल क्या होगा, अट्रैक्ट होगा। क्लियर हुई बात? आगे आते हैं। For fertilization to occur, fertilization को होने के लिए स्पर्म सेल फर्स्ट, सबसे पहले जो स्पर्म सेल होगा मस्ट पेनेट्रेट टू लेयर। अब हम सबको अगर तुम लोगों को याद हो तो अच्छी बात है, ओवम के ऊपर दो लेयर पाई जाएंगी, एक होती है कोरोना रेडिएटा और एक है जोना पेलुसिडा। इन दो लेयर के साथ ही तो वो बाहर आ जाता है। याद आ रहा है? नहीं याद आ रहा है? याद करो।
देखो यहाँ वीडियो पॉज करो और जाकर के ओवुलेशन होने के बाद जो ओवम बना था उसका लेयर चेक करो, ठीक है। दो लेयर्स हैं, कोरोना रेडिएटा और जोना पेलुसिडा। इन दो लेयर के साथ हमारा ओवम यहाँ मौजूद है। इन दोनों लेयर को इसको क्या करना पड़ेगा, क्रॉस करके आगे जाना पड़ेगा। नाउ जो एक्रोसोम है उसके जो एंजाइम निकलेंगे, यानी कि acrosomal enzymes and strong tail movement, ठीक है। अब देखो यहां पर होगा, सिंपल सी बात क्या है समझ लो। ये स्पर्म है, इसको मैं अलग कलर से बनाता हूं समझाने के लिए, ठीक है। यहां पर क्या है, ये एक्रोसोम है, ये आगे की लेयर हट चुकी है, तो एक्रोसोम के एंजाइम आकर के, अब एंजाइम तो इसको यहां पर खा रहा है तो छेद बन रहा है, जो टेल मूवमेंट है ना, ये, ये टेल मूवमेंट ऐसे ऐसे करेगी, मूव करेगी, इसको ढकेलेगी अंदर, तो ये जो स्पर्म है ये इसके अंदर घुसेगा ये, ठीक है, ओवम के। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो वही, वो यही कहना चाह रहा है यहां पर कि sperm cell first must penetrate two layer, दो लेयर को पेनेट्रेट करके यहां आ जाएगा। उसके बाद क्या हो रहा है, acrosomal enzyme and strong tail movement, जो टेल के मूवमेंट होंगे by the sperm help it, ठीक है, एक्रोसोम एंजाइम और टेल का मूवमेंट हेल्प करेगा penetrate the cells of corona radiata and come in contact with the zona pellucida. Corona radiata बाहर की तरफ होते हैं, यानी कि हम मान ले दो लेयर्स की बात कर लें अगर, तो बाहर क्या है कोरोना रेडिएटा, अंदर क्या है जोना पेलुसिडा, दोनों को क्रॉस करते हुए अंदर आएगा। One of the glycoprotein in the zona pellucida. अब बात को समझना, जोना पेलुसिडा में एक ग्लाइकोप्रोटीन पाई जाती है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जेड पी थ्री के नाम से। जोना पेलुसिडा में एक ग्लाइकोप्रोटीन पाई जाती है जेड पी थ्री के नाम से, ठीक है। Act as sperm receptor, this is a receptor for sperm. Sperm को अगर ये नहीं होंगे तो स्पर्म रिसीव नहीं हो पाएंगे, आने के बावजूद वो स्पर्म को रिसीव नहीं करेगा, ठीक है। It's binding to specific membrane protein in the sperm head trigger the acrosomal reactions. अब इसके पास क्या बोल रहा है, साफ साफ कह रहा है it's binding to specific membrane protein in the sperm head. इसके अंदर एक खास बाइंडिंग प्रोटीन होता है, वो स्पर्म के हेड से ऐसे चिपकेगा। उसी कंडीशन में जब ये इससे चिपकेगा, रिसेप्टर लेगा, तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये ट्रिगर कर देगा acrosomal reactions, the release of the content of the acrosome. Acrosomal reaction का मतलब क्या हो गया, release of the content of acrosome. अगर ये जेड पी थ्री नहीं होगा और स्पर्म आगे इसके साथ इंटरेक्ट नहीं करेगा तो एक्रोसोम रिएक्शन नहीं होंगे। एक्रोसोम रिएक्शन का मतलब क्या है, जितना भी एक्रोसोम वाला पार्ट है उसके अंदर कंटेंट है एक्रोसोम वाला, वो बाहर निकल के आ जाएगा, ठीक है। This is the acrosomal reaction. अब एक्रोसोम के अंदर का सारा कंटेंट बाहर आ गया, उसके अंदर एंजाइम वगैरह सब कुछ है, तो उसके बाद क्या होगा, the acrosomal enzyme digest a path through the zona pellucida as lashing sperm. Lashing मतलब जो बहुत तेजी से ऐसे चल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ आप सिंपल सी भाषा समझे। अब स्टेप क्या हो जाएगा हमारे पास, मान लो ये अंदर का पार्ट था, दो लेयर थी, ठीक है ना, यहां पर स्पर्म हमारा आ चुका है, ठीक है, और यहां से अब क्या होगा, जो ये था इसका जो एंजाइम है ये खाना शुरू करेगा और एक रास्ता बन जाएगा अंदर के लिए, एक पाथ बना देगा, और इसकी जो टेल होगी जो ऐसे ऐसे करके चल रही है वो इसको और अंदर, इस पूरे को अंदर ढकेलने की कोशिश करेगी इस रास्ते में। थोड़ा बहुत बड़ा बना दिया मैंने, ठीक है, उसी हिसाब से होता है कि ये इस रास्ते के अंदर ये स्पर्म अंदर ढकेल जाए, ठीक है ना, क्योंकि यहां पर क्या है, इसका न्यूक्लियस मौजूद है इस उस साइड का। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, ठीक है। हम्म, हम्म। The acrosome enzyme digest a path, वो एक पाथ को डाइजेस्ट करेंगे, मतलब पाथ बना देंगे डाइजेस्ट करके, ठीक है, through the zona pellucida as the lashing sperm जो बहुत तेज से मूव कर रहा है, sperm tail pushes the sperm cell onwards, वो सेल्स को अंदर ढकेल रहा है, स्पर्म ऐसे ऐसे टेल मूव कर रही है और स्पर्म अंदर ढकेला जा रहा है, only onward. Although many sperm bind to ZP3 molecule, अब देखो यहाँ पे कितनी अच्छी बात बता रहा है, जो ZP3 molecule है उससे बहुत सारे, अ, जो स्पर्म्स होते हैं अन-, अ, bind to ZP3 molecule and undergo acrosomal reactions, ठीक है ना। अब जब ZP3 यहाँ पे बहुत सारे, मतलब एक तरह से हम समझे यहाँ पर, यहाँ बहुत सारे ZP3 लगे हुए हैं, क्या लगे हुए हैं, बहुत सारे चारों तरफ ZP3 लगे हुए हैं और बहुत सारे स्पर्म आकर के इससे चिपके, चिपक गए आकर के, चारों तरफ से स्पर्म ने आके घेर लिया, सब ZP3 के साथ क्या कर रहे हैं, रिएक्शन दे रहे हैं और एक्रोसोमल रिएक्शन हो रहा है सबके साथ। लेकिन, लेकिन सबके साथ एक्रोसोमल रिएक्शन हुआ, वेरी इंपॉर्टेंट कि इतना सारा स्पर्म होता है तो सारे के सारे क्यों नहीं घुस जाते हैं अंदर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बच्चों के दिमाग में घूमता भी है। Only the first sperm cell to penetrate the entire zona pellucida, पहला स्पर्म, अब यहां समझते हैं, अब मैं यहां पर थोड़ा सा इसको समझाने के लिए एक कलर लेता हूं, ये वाला, ठीक है, दिस इज जोना पेलुसिडा, ठीक है, और इसके ऊपर क्या लगे हुए हैं, हम मान लेते हैं रिसेप्टर्स लगे हुए हैं ZP3, बात को समझते जाना। और यहां पर क्या है, स्पर्म, ये आ गया अपना स्पर्म, ऐसे चारों तरफ है, जो बात समझाना चाह रहा हूं समझो, ठीक है, और चारों तरफ स्पर्म आकर के लग गए हैं, चारों तरफ स्पर्म्स के द्वारा ये घेर लिया गया है। लेकिन और सबने क्या किया है, अब बात को समझना जरा जो मैं कहना चाह रहा हूं, ये सबने क्या किया है, ये सबने रास्ता, एक्रोसोमल रिएक्शन हुई है, ये सब के सब इसको ना खाना शुरू कर रहे हैं, ये सब के सब इसको ये सब के सब जो है इसको खाना शुरू कर रहे हैं। अच्छा, ये सब के सब जो है इसको ना खाना शुरू कर रहे हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये सब के सब इसको खाना शुरू कर रहे हैं। हम्म, ओके, लेकिन एक केवल ऐसा होगा, एक स्पर्म केवल ऐसा होगा कि सबने खाना शुरू किया, सब इसको अंदर पेनिट्रेट कर रहे हैं, छेद करके अंदर जाना चाह रहे हैं, लेकिन एक सबसे पहले इस पूरा, पूरा मतलब आर पार, इस पूरे को भेद करके अंदर आ जाएगा। जो सबसे पहले इसको भेद करके अंदर आएगा उसके तुरंत बाद, तुरंत बाद ये जो पूरी लेयर होती है, ये जो पूरी लेयर होती है, एक तरह से मैं कह सक-, कह दूं, ये जो पूरी लेयर होती है, ये पूरी लेयर क्या होती है, हार्ड हो जाती है। कैसी हो जाती है? हार्ड। ये पूरी लेयर ना एकदम से हार्ड हो जाएगी। कैसी हो जाएगी? हार्ड हो जाएगी, ब्लॉक कर देगी। जो स्पर्म जहां है वहीं के वहीं ब्लॉक कर दिया जाएगा, क्योंकि एक अंदर आ चुका है, बाकी सब वहीं के वहीं ब्लॉक कर दिए जाएंगे, और ये पूरी लेयर एकदम से सॉलिड हो जाती है। कैसी हो जाती है? सॉलिड। ये पूरी लेयर कैसी हो जाएगी? सॉलिड हो जाती है, सबके सब स्पर्म वहीं के वहीं जाम हो जाते हैं। एक बात समझ में आई, ठीक है ना? ये चीज हमें समझनी थी और ये चीज अभी आगे लिखी हुई है, ठीक है। तो कह रहा है एंटायर जोना पेलुसिडा, इस एंटायर का मतलब है पूरा आर पार, ठीक है ना। And reach the oocyte, plasma membrane fuses with the oocyte. तो क्या कह रहा है? Only the first sperm cell to penetrate the entire zona pellucida and reach the oocyte. जो सबसे पहले आके इसको टच करता है केवल वही अंदर घुस पाता है, ठीक है। और अंदर जाकर के इसके अंदर जो इसका न्यूक्लियस है उससे जाकर के क्या करेगा, फ्यूज कर जाएगा। बाकी स्पर्म जो इसको भेद करके आधे आधे पहुंचे होंगे कहीं पे, वो सब वहीं के वहीं जाम हो जाते हैं, ठीक है। तो वही अगला हेडिंग है ब्लॉक पॉलीस्पर्मी। पॉली मतलब बहुत सारे स्पर्म का फ्यूजन, बहुत सारे स्पर्म का फ्यूजन। तो यहां पर क्या है, पॉलीस्पर्मी का मतलब क्या है, यहां तक बात समझ में आई। अब देखो जो अगला स्टेप है पॉलीस्पर्मी। पॉलीस्पर्मी मतलब fertilization by more than one sperm, एक स्पर्म से ज्यादा के द्वारा फर्टिलाइज होना। ऐसा क्यों नहीं होता कि बहुत सारे स्पर्म इसको फर्टिलाइज कर दें, ब्लॉक हो जाता है वो। कैसे ब्लॉक हो गया? Within few seconds of fusion of sperm cell, ये अंदर गया, ये तो मैं काफी बड़ा बना दिया, अंदर जाके जैसे ही ये इससे क्या करता है, ये स्पर्म आ रहा है, इसके साथ जैसे ही फ्यूज करेगा, within few seconds of fusion of sperm cell with secondary oocyte, जैसे ही उसका उसने फ्यूज किया, the cell membrane of the oocyte, अच्छा सेकेंडरी oocyte बोल रहा है, ठीक है, तो जैसे ही मतलब जैसे ही इसने इसको पेनिट्रेट करना स्टार्ट कर दिया होगा, ड्रिल कर दिया, ऐसे इसके साथ ये फ्यूज हो गया है, the cell membrane of the oocyte depolarizes. पहली चीज जैसे उसने इसको कर दिया वो क्या हो गया, डीपोलराइज हो गया, डीपोलराइज हो गया, which act as fast block to polyspermy. तुरंत, यानी कि जैसे ही ये थोड़ा सा अंदर घुस गया होगा, तो हम एक ऐसे बता दूं, मैं एक अलग से लेयर बनाते हैं, जैसे ही थोड़ा सा अंदर घुस गया होगा इसने तुरंत एक लेयर बना करके पूरा ब्लॉक कर दिया होगा, ठीक है, जिससे कि क्या है कि बाकी कोई स्पर्म अंदर ना आ पाए। अब बात समझ में आ रही है? Okay, depolarization also trigger the intracellular release of calcium. इस सेल के अंदर कैल्शियम का रिलीज होता है, ठीक है, इस सेल के अंदर कैल्शियम का रिलीज होता है, कैल्शियम आयन का, ठीक है, which stimulate exocytosis of secretory vesicle from the oocyte. यहां से कुछ वेसिकल्स, छोटे-छोटे पाउचेस होते हैं, वो यहां से निकल निकल के ना बाहर की तरफ आते हैं, एक्सोसाइटोसिस हो रही है, ठीक है। From the oocyte the molecules released by exocytosis inactivate ZP3। ये जो यहां से मॉलिक्यूल निकल निकल के बाहर आ रहे हैं, ये इस ZP3 को क्या कर देंगे, चल भैया हट जाओ, खत्म कर दो, डीप इनएक्टिवेट कर देंगे। इन सबको क्या कर देंगे, इनएक्टिव। ये जो मॉलिक्यूल यहां निकल के आ रहे हैं ZP3 को क्या कर देंगे, इनएक्टिवेट कर देंगे। बात समझ में आ रही है? नाउ एंड हार्डन, हार्डन मतलब सॉलिड कर देंगे, हार्ड कर देंगे। The entire zona pellucida events called slow, ठीक है, एंटायर जोना पेलुसिडा क्या हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा। And this event called the slow, slow block to polyspermy, slow block to polyspermy. शुरुआत में एकदम से लेयर डीपोलराइज होती है, बाद में धीरे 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 पूरी हार्ड हो जाती है, जिससे कि फर्दर कोई स्पर्म उसको पेनेट्रेट कर ही नहीं पाता है। तो ब्लॉक ऑफ पॉलीस्पर्मी, पॉलीस्पर्मी का मतलब क्या है, fertilization by more than one sperm. क्यों नहीं एक ओवम, एक ओवम एक स्पर्म से ज्यादा स्पर्म से क्यों नहीं फर्टिलाइज हो पाता है, तो ये उसका रीजन है। उम्मीद कर रहा हूं क्लियर हो गया होगा। तो देखो यहां पर एक लेयर मैंने इसको समझाने की कोशिश की है डायग्राम के थ्रू। सेकेंडरी जो oocyte होता है, ये पोलर बॉडी दे रखी है उसकी, बीच में ये oocyte है। अब देखो क्या है, जो एक सबसे पहला लेयर स्पर्म आगे घुस गया है, ठीक है, स्पर्म सेल, उसमें क्या हो रहा है, अच्छा पाथ ऑफ स्पर्म, स्पर्म कहां कहां से होता हुआ गुजरेगा ध्यान रखना। सबसे ऊपर के सेल कोरोना रोडिएटा, फिर उसके नीचे जोना पेलुसिडा, फिर plasma membrane of secondary oocyte, ये इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, और finally cytoplasm of secondary oocyte, ठीक है ना। ये इसका देखो बात समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पर, ये जो है this is the भाई प्लाज्मा, हर सेल का प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो होता ही है। उसके बाद ये जो लेयर है मोटी सी, ये यहाँ से ये जो लेयर है दिस इज जोना पेल्यूसिडा, ठीक है। और फिर जो ये जो सेल्स हैं, ये वाले सेल्स जो हैं, ये वाले सेल्स, ये एक तरह से ये लेयर कह लें हम लोग, ये, ये लेयर क्या है, ये दिस इज कोरोना रेडिएटा। तो तीन लेयर से क्रॉस करता हुआ जाना होता है और अल्टीमेटली अंदर क्या आता है, साइटोप्लाज्म आ जाता है, तब कहीं जाकर के स्पर्म अंदर पहुँचता है। क्लियर है बातें? ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये लेयर्स ध्यान रखनी बेटा, क्वेश्चन आ सकता है कि स्पर्म जब अंदर फर्टिलाइज करने के लिए जा रहा होता है तो कौन-कौन से लेयर से होकर गुजरता है। सबसे ऊपर होती है corona radiata, then zona pellucida, उसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है उस साइड का, और उसके बाद फाइनली साइटोप्लाज्म है। ठीक है, अब क्या कह रहा है, the nucleus in the head of the sperm, sperm के हेड पर न्यूक्लियस होता है, स्ट्रक्चर पढ़ाया था मैंने, develops into the male pronucleus, वो मेल प्रोन्यूक्लियस में एक तरह से रेडी हो गया है, मेल प्रोन्यूक्लियस में कन्वर्ट हो जाता है, and the nucleus of the fertilized ovum develop into the female pronucleus. अब ये अंदर घुस चुका है तो हम कह रहे हैं fertilization हो गया है, ठीक है। वो जो अंदर का है वो फीमेल प्रोन्यूक्लियस में बदल जाता है। After the male and female pronuclei form they fuse, वो फ्यूज हो जाएँगे, आपस में मिल जाते हैं, producing a single diploid nucleus, और एक सिंगल डायप्लॉइड न्यूक्लियस बना देते हैं, a process known as syngamy. यानी कि सीधी सी बात है, अब अंदर जाकर के है ना, इसका ये वाला जो न्यूक्लियस है, इस वाले न्यूक्लियस से जो मेल का न्यूक्लियस है वो आकर क्या करेगा, फ्यूज करेगा, और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिंगेमी। तो इसीलिए हम लोग कई बार क्या है, fertilization को बेटा सिंगेमी बोल दिया जाता है। fertilization के लिए एक वर्ड इस्तेमाल होता है सिंगेमी, ठीक है ना। तो सिंगेमी एक्चुअली क्या है, फ्यूजन है, इसी को हम लोग कई बार फ्यूजन ही बोल देते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली fertilization क्या है, fertilization एक पूरी ब्रॉड टर्म है, एक प्रोसेस है, उसी के अंदर कहने का सिंगेमी। तो हम लोग कई बार इंटरचेंजेबली इनका इस्तेमाल कर लेते हैं कि फर्टिलाइज हो गया, आपस में मिल गए, सिंगेमी मतलब आपस में मिल गए, फ्यूजन का मतलब आपस में मिल गए। बट ओवरऑल देखा जाए तो fertilization एक बड़ा टर्म है, पूरा प्रोसेस है, ठीक है। सिंगेमी अंदर जाके न्यूक्लियस का फ्यूजन हो रहा है, उसी को हम फ्यूजन ही बोल देते हैं। क्लियर है? तो हम लोग इंटरचेंजेबली कई बार हम कह रहे हैं सिंगेमी हो गई, हम कह रहे हैं fertilization हो गया, कई बार हम लोग इसका इस, इस तरह से इस्तेमाल कर लेते हैं। क्लियर है? अब देखो क्या था, हमको अच्छे से पता है स्पर्म के अंदर क्या था, एन, एन मतलब 23 क्रोमोसोम, 23 क्रोमोसोम कहां से आए, फादर से। यहां पर फिर क्या है, 23 क्रोमोसोम किसके हैं, मदर के। ये भी क्या है, एन, एन और एन मिलके, एन प्लस एन मिलके कितना बन जाएगा, टू एन, यानी कि 23 प्लस 23 मिलकर के फाइनली कितने क्रोमोसोम होते हैं हमारी बॉडी में, 46। तो उसी की बात हो रही है अब यहां पर।
Thus the fusion, fusion हो गया इनका, of the haploid pronuclei. Haploid थे, एन और एन को हैप्लॉइड कहा जाता है। रिस्टोर, रिस्टोर वापस से रिस्टोर कर लेते हैं डायप्लॉइड नंबर यानी कि टू एन। वापस से जो ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री रहा, स्पर्म के अंदर ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम, ओवम के अंदर ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम वापस से मिलकर मिल जाते हैं और वापस से कितने बन गए, टू एन यानी कि फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम बन गए। ठीक है, the fertilized ovum now called zygote. अब हम इसको क्या बोलते हैं, जाइगोट बोलते हैं। fertilization हो गया, तो ये बेटा यहां तक आकर के फाइनली क्या है, fertilization की पूरी प्रोसेस होती है। अगर, अ, fertilization आता है, ठीक है ना, तो ये जाकर के यहाँ fertilization हमारा खत्म होता है। fertilization अगर पांच नंबर में आता है तो तुम्हें fertilization के अंदर capaciation समझाना पड़ेगा, ठीक है ना, ये पॉलीस्पर्मी समझानी पड़ेगी, ठीक है, और तब कहीं जाकर के तुम्हारा fertilization पांच नंबर के हिसाब से ये कवर होगा। क्लियर है बातें? ठीक है, fertilization से स्टार्ट हो जाती है क्या, pregnancy हमारी। आगे आते हैं अब। अब यहां पर थोड़ा सा एक टर्म है जो बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं, मोनोजाइगोटिक ट्विंस और डाइजाइगोटिक ट्विंस, ये पता होना चाहिए, ठीक है। डाइजाइगोट जिसको मैं बता चुका हूं कि जब हमारे पास किसी वजह से टू ओवम, ठीक है, यहां पे दो ओवम होते हैं, दो ओवम किसी वजह से मैच्योर हो जाते हैं, जो हमने पढ़ा था ना ओव्यूलेशन वाला पार्ट पढ़ा था, यहाँ पे हमने देखा था कि हमारा जो ओवरी था ओवम निकाल रही है, किसी कारणों से दो फॉलिकल, दो ओवम मैच्योर हो गए हैं और दो अलग-अलग स्पर्म ने आकर के इनको फ्यूज कर दिया है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, डाइजाइगोटिक होता है। ऐसी सिचुएशन में कोई जरूरी नहीं है कि एक लड़का एक लड़की हो सकता है, दोनों लड़के हो सकते हैं, दोनों लड़कियां हो सकती हैं, लेकिन ये अलग-अलग होते हैं। जस्ट लाइक ऐसा समझ लो कि दो भाई बहन है, एक आज पैदा हुआ है, एक तीन साल बाद पैदा हुआ है, तो वो तीन साल बाद ना पैदा होकर के दोनों साथ में पैदा हो गए हैं, हम इसको ऐसे कंसिडर कर सकते हैं। फिर होता है एक मोनोजाइगोटिक ट्विंस। मोनोजाइगोटिक में क्या होता है, जो ओवम है इसके साथ एक ही ओवम रहता है, एक स्पर्म रहता है, ये फ्यूज हो गया, अब यहां पर क्या हो गया, ये जाइगोट बन गया। क्या बन गया, जाइगोट। अब या तो ये मेल होगा या ये फीमेल होगा जाइगोट, है ना। अब यही जाइगोट क्या होता है, अभी हम आगे प्रोसेस पढ़ेंगे, जाइगोट डिवाइड होता है ना, डिवाइड होकर सेल बनाता है। तो ये आने वाले विद इन वीक, आठ दिन के अंदर अंदर ये क्या होता है, जब अभी हम देखेंगे इसके अंदर बहुत सारे सेल्स बन जाते हैं इस टाइप से, जब ये एम्ब्रियो बनना स्टार्ट हो रहा होता है, तो यही जाइगोट किसी वजह से, किसी वजह से क्या होता है, दो सेल्स में टूट जाता है सेम। तो भाई अगर ये एक्स एक्स है तो भाई ये भी एक्स एक्स होगा, ये भी एक्स एक्स होगा, जो जीन्स इसके हैं वही जीन्स दोनों के होंगे, इसीलिए आइडेंटिकल ट्विंस होते हैं। ये कैसे होते हैं, आइडेंटिकल ट्विंस।
बिल्कुल जुड़वा हम शक्ल। Monozygotic twins are identical twins, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है, क्योंकि एक ही जाइगोट आगे जाकर के किन्हीं कारणों से दो में टूट गया। अब अगर ये पूरी पू-, कई बार ऐसा भी होता है कि ये दो जाइगोट जब टूटते हैं तो पूरा अलग नहीं हो पाते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में बच्चों का सर जुड़ा रहता है, कई बार हाथ जुड़े रहते हैं, पेट जुड़ा रहता है, बच्चे देखे ना इस टाइप से, क्योंकि ये पूरे अलग नहीं हो पाए इस वजह से उनका कुछ ना कुछ शरीर का हिस्सा कई बार जुड़ा रह जाता है, ठीक है। अब यही बातें हम यहाँ पढ़ेंगे। डाइजाइगोटिक के लिए एक टर्म और इस्तेमाल होता है, फ्रेटर्नल। डाइजाइगोटिक के लिए एक टर्म और इस्तेमाल होता है, वो क्या है, fraternal. Fraternal twins are produced from the independent release of two secondary oocyte. दो अलग अलग oocyte, पहली पहचान सेकेंडरी oocyte, ठीक है ना। एंड द सबसिक्वेंट, उसके बाद fertilization ऑफ ईच, हर एक oocyte का बाय डिफरेंट स्पर्म। दोनों स्पर्म भी अलग थे, दोनों oocyte भी अलग थे, क्लियर है। They are the same age and in the uterus at same time. इनका समय, एज और टाइमिंग सेम रहती है, but genetically they are as dissimilar. But genetically क्या है, अलग अलग। मैंने कहा ना, एक भाई मतलब दो अगर भाई बहन या भाई भाई जो भी है, एक आज पैदा हुआ, आज तीन साल बाद पैदा हो रहा है, बस ये मान लो कि दोनों एक साथ पैदा हुए, दोनों का जेनेटिक पैटर्न अलग रहेगा, लेकिन एज वगैरह, एज सेम रहती है, टाइम सेम रहता है, बस ये मान लो कि दो आ गए हैं यहाँ पर, ठीक है। एज एनी अदर सिबलिंग, जैसे सिबलिंग मतलब भाई बहन, जैसे दो अलग अलग भाई बहन होते हैं, ठीक वैसे ही यहाँ पर ये होते हैं। डाइजाइगोटिक ट्विंस मे और may not be the same sex. जो डाइजाइगोटिक होते हैं दोनों सेम भी हो सकते हैं, लड़का लड़का या लड़की लड़की, या अलग अलग भी हो सकते हैं, संभावना है। बात करें मोनोजाइगोटिक की, जहां पे आता है identical. Develop from a single fertilized ovum, एक ही ओवम होता है, फर्टिलाइज हुआ जाइगोट बना, इसी से दोनों बनेंगे, ठीक है ना। Therefore they contain exactly the same genetic material, exactly same genetic material होता है इनका, ठीक है। And are always the same sex, और इनका सेक्स भी सेम होता है, या तो दोनों मेल होंगे या दोनों फीमेल होंगी। Monozygotic twins arise from separation of the developing cells. बनते क्यों हैं? जो डेवलपिंग सेल्स होते हैं, ठीक है, जाइगोट अभी ग्रो कर रहा है, ये ग्रो होते होते बीच में से टूट जाता है ये, ठीक है, कुछ कारण होते हैं। इनटू टू एम्ब्रियोज, एक एम्ब्रियो ये, ये एम्ब्रियो है, किन्हीं कारणों से ये एम्ब्रियो वन और ये एम्ब्रियो टू, इसी से ये दो एम्ब्रियो में बदल गया ये, ठीक है ना। Which in 99% of cases occur before 8 days have passed. आठ दिन होते से पहले ही ऐसा हो जाता है ज्यादातर। Separation that occur later than 8 days, अगर आठ दिन के बाद अगर ऐसा सेपरेशन होता है, आठ दिन के बाद, are likely to produce conjoined twins. अगर आठ दिन के बाद होता है तो बहुत ज्यादा संभावना है कंजॉइंट, जुड़े हुए बच्चे पैदा होंगे।
ठीक है, a situation in which the twins are joined together, एक ऐसी सिचुएशन है जहां पे ट्विंस जो होते हैं joined together and share some body structure, और उनका कोई ना कोई बॉडी स्ट्रक्चर क्या होता है वो शेयर हो रखा होता है, जुड़ा हुआ होता है। क्लियर है बातें यहां तक? मेरे ख्याल से अब मत भूलना मोनोजाइगोटिक ट्विंस और डाइजाइगोटिक ट्विंस क्या होते हैं। क्लियर होगी बात यहां तक? चले आगे। अब बेटा इंपॉर्टेंट पार्ट, ये बेटा एक तरह से कहीं ना कहीं नॉलेज पर्पज से था, ठीक है ना, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बच्चों को डाउट रहता है इसलिए इसको यहां पे ले लिया था। तो यहां तक बातें क्लियर हो गई हैं। अब ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है, ये तुम्हारा क्लीवेज के बारे में बातें आने वाली हैं कि किस तरीके से जाइगोट के अंदर किस तरह डिवीजन होना स्टार्ट होते हैं। जो मैंने यहाँ पे ये बात बताई है ना, जाइगोट, जाइगोट के अंदर एम्ब्रियो बनता है, अब ये वाली प्रोसेस स्टार्ट हो रही है। इसके अंदर बहुत सारे टर्म्स आने वाले हैं, तो बहुत कायदे से शांति से सुनना है। तैयार हो? चलें आगे, रेडी? ओके चलो। आफ्टर fertilization, fertilization जब हो गया है, रैपिड माइटोटिक सेल डिवीजन, है ना, माइटोटिक क्या होता है, एक सेल दो में टूटेगा, फिर ये दो में टूटेंगे, ये दो में टूटेंगे, तभी तो हो पाता है कि जो एक जायगोट होता है एक टाइम के बाद बहुत सारे सेल्स हो जाते हैं इसके अंदर, और एक टाइम के बाद ये एक सेल्स पूरा नाइन मंथ बेबी में कन्वर्ट हो जाता है। उसके अंदर इतना माइटोसिस डिवीजन होता है, और हम लोग की जो ग्रो हो रहे हैं, छोटे बच्चे से इतने बड़े हो जाते हैं, क्या हो रहा है हमारे अंदर, माइटोटिक सेल डिवीजन हो रहे हैं, जिसकी वजह से लगातार हमारी बॉडी का वेट वगैरह बढ़ता रहता है। क्लियर है बातें? चलें आगे। ओके, तो जो माइटोटिक सेल डिवीजन हो रही है जाइगोट के अंदर, इसी को हमने क्या बोल दिया, क्लीवेज। देखो एक जाइगोट था, यहां से ये दो सेल में टूट गया, किसमें टूट गया, दो सेल्स में। और ध्यान रखना ये जो इसके अंदर सेल्स बन रहे हैं भाई रहेंगे आ, इसके अंदर ही, सबसे ऊपर बाहर लेयर क्या थी, जोना पेलुसिडा, उसी के अंदर डिवीजन स्टार्ट हो गया। और जो अंदर सेल्स बनते हैं इनको हम लोगों ने क्या नाम दिया है, ब्लास्टोमर्स। क्या नाम दिया है, ब्लास्टोमर्स बोला है। क्लियर है? और ये दो पोलर बॉडी है, ये बाद में डिजनरेट हो जाती है, खत्म हो जाती है। बात समझ में आ गई? ब्लास्टोमर्स क्या है? अब जाइगोट के अंदर, दिस इज जाइगोट, जाइगोट के अंदर जो सेल्स बनेंगे इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ब्लास्टोमर्स। क्लियर है? आगे आते हैं, और जो डिवीजन हो रहा है उसको क्लीवेज बोलेंगे। आगे आ रहे हैं, the first division of zygote begin about 24 hour. मतलब जब जाइगोट बन जाता है उसका जब पहला डिवीजन होता है, जब आधा आधा, ये 24 घंटे के बाद होता है after fertilization, and is completed about 6 hour later, और लगभग स्टार्ट होने के बाद 6 घंटे बाद ये पूरा हो जाता है। By the second day after fertilization, दूसरा दिन होने के बाद the second cleavage is completed, दूसरे दिन दूसरा हो जाता है। ठीक है, fertilization होने के बाद 24 घंटे में पहला, दूसरे दिन दूसरा, and there are 4 cells. अब कितने सेल्स हो गए, डे 1, डे 2, यहाँ पे 4 सेल हो गए, 1 2 और 3 और 4। ठीक है, ये अंदर न्यूक्लियस है हर एक सेल का, और इसके अंदर क्या भरा हुआ है, ये साइटोप्लाज्म भरा हुआ है।
By the end of third day there are 16 cells. Third day होते होते, डे थर्ड यहां पर नहीं दिया, यहां पर क्या 16 सेल हो जाते हैं, क्योंकि चार, ये चारों फिर से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, फिर डिवाइड करेंगे, 4 से 8, 8 से 16 हो जाएंगे। The progressively smaller cells produce, हर बार जब भाई ये जो साइज है ना ये इतना ही रहता है और केवल ये सेल अंदर डिवाइड होते रहते हैं, तो सेल का साइज क्या होता जा रहा है, छोटा होता जा रहा है। सबसे पहले बड़े सेल्स, फिर छोटे, फिर और छोटे, तो उसके अंदर जो ब्लास्टोमेयर्स हैं इनका साइज छोटा होता रहता है क्योंकि लगातार डिवाइड करते चले जा रहे हैं, ठीक है। The progressive smaller cells produced by cleavage are called blastomeres. इनको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लास्टोमर्स। ये वन मार्क्स क्वेश्चन है तुम्हारा। Successive cleavages eventually produce a solid sphere of cells called morula. लगातार क्लीवेज होते रहते हैं, होते रहते हैं और एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार होता है जिसके अंदर बहुत सारे सेल्स हो जाएं, बहुत सारे सेल्स हो जाएं, तो ये स्ट्रक्चर जोना पेलिसुडा और अंदर बहुत सारे सेल्स, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मरूला, जो कि लगभग चौथे दिन बनकर तैयार हो जाता है। The morula is still surrounded by the zona pellucida. Morula के ऊपर अभी भी जोना पेलिसुडा की लेयर मौजूद है and is about the same size. Zygote वाला ही साइज है, जाइगोट का साइज करीब ऐसा होता है 0.5 मिलीमीटर के आसपास। 0.5 मिलीमीटर स्केल में देखोगे ना जब 1 मिलीमीटर का आधा 0.5 मिलीमीटर, मतलब कि हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, ठीक है। बहुत बारीक, बहुत बारीक होता है। ओके, सेम साइज का है, जो उसका ओरिजिनल जाइगोट का साइज था वही साइज है। नाउ ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन, ठीक है, क्या क्या बन गया, हमने ब्लास्टोमेयर्स पढ़ लिए, मरूला बन गया। मरूला के बाद क्या बनेगा, मरूला के बाद क्या बनेगा, ब्लास्टोसिस्ट। ये सीक्वेंस पूछा जा सकता है एग्जाम में। By the end of the fourth day, fourth day खत्म होते होते the number of cells in the morula increases, वो और इंक्रीज हो जाएंगे, सब माइटोसिस कर रहे हैं। When the morula enter the uterine cavity, morula अभी कहां पर है, फैलोपियन ट्यूब में ही है। बात को समझने की कोशिश करना, यहां पर डायग्राम दिखाऊं मैं, यहां पर देखो ये जाइगोट हो गया, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इसके अंदर बहुत सारे सेल्स हैं, ठीक है ना। ये क्या है, मरूला बन गया है। ये अभी फैलोपियन ट्यूब में ही है और क्या बन गया है, मरूला बन गया है, ठीक है। तो when the morula enter the uterine cavity, यानी कि अब ये मरूला कहां एंटर कर रहा है, यूट्रिन कैविटी, यूट्रस में एंटर कर रहा है। On day 4 or 5, a glycogen rich secretion from the glands of the endometrium of the uterus enter the morula. ठीक है, जैसे ही ये कैविटी में एंटर करता है तो यूट्रस के द्वारा, यूट्रस में जो ग्लैंड्स होती है एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम ग्लैंड्स याद आ रही हैं, एंडोमेट्रियम ग्लैंड्स, है ना, जो सबसे ऊपर की लेयर थी एंडोमेट्रियम ग्लैंड, उनके द्वारा कुछ सिक्रीशन छोड़ा जाता है जो ग्लाइकोजन रिच होता है। एंड, uh, ठीक है, morula through the zona pellucida, okay, uh, ये कुछ सिक्रीशन छोड़ते हैं from the glands of the endometrium of the uterus, जो कि एंटर कर जाता है मरूला में थ्रू जोना पेलुसिडा। एंडोमेट्रियम के द्वारा कुछ छोड़ा जा रहा है, एक ग्लाइकोजन रिच फ्लूइड, जो कि क्या करता है, इस जोना पेलुसिडा से होता हुआ अंदर एंटर कर जाता है। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है ये। This fluid is called uterine milk, इसको हम लोग यूट्रिन मिल्क कहते हैं। अब जो सेल्स बन रहे हैं ना भाई, इनको खाना पीना चाहिए, कहां से आएगा भाई, कहीं कनेक्शन तो है नहीं इसका, कोई ब्लड वेसल तो जुड़े नहीं कहीं से, ये अलग से अलग से आ रहे हैं ये, तो इनको खाना पीना चाहिए, नरिशमेंट चाहिए, कहां से आएगा? यूट्रिन मिल्क। यूट्रिन मिल्क उनको खाना देगा, है ना। जो एंडोमेट्रियम ग्लैंड्स है वो सिक्रेशन छोड़ रही है, जो कि इसके अंदर घुस जाता है, इनको ताकत वगैरह देता है जाकर के। नाउ जो कि प्रोवाइड करवा रहा है nourishment for the developing morula. Morula के डेवलपमेंट के लिए जो नरिशमेंट आता है, जब उसको कोई ब्लड वेसल वगैरह नहीं जुड़ी हुई है, तो कहां से आता है? यूट्रिन मिल्क से आता है। एट द 32 सेल स्टेज, जब ये 32 सेल का हो गया है, 16, 16 के बाद क्या हो गया, 32, यानी कि हम कह सकते हैं लगभग मरूला के अंदर लगभग 16 सेल्स हैं अभी, ठीक है। तो जैसे ये बत्तीस, अ, 32 सेल्स का पहुंचता है, the fluid enters the morula, collect between the blastomeres and reorganize them around a large fluid filled cavity called blastocyst cavity. जैसे ये 32 सेल का होता है तो जो फ्लूइड होता है ना, वो, वो देख रहे हो यहाँ पर, ये इस तरह से बीच में जाकर के इकट्ठा हो गया। एंडोक्राइन ग्लैंड के द्वारा जो फ्लूइड छोड़ा गया, यूट्रिन मिल्क छोड़ा गया, वो बीच में जाकर इकट्ठा हुआ, उसने क्या कर दिया, सारे सेल्स को रीअरेंज कर दिया, कुछ को धक्का इधर मारा, कुछ को इधर मारा, तो कुछ इस टाइप से स्ट्रक्चर बन के आ गया। ये एक लेयर, कुछ सेल एक तरफ हो गए, ठीक है ना, रीअरेंज हो गए, कुछ सेल्स ये एक तरफ हो गए। ये जो एक तरफ सेल हुए इनको हमने क्या कहा, एम्ब्रियोब्लास्ट, ठीक है। और जो एक अलग से लेयर बन के आई, इसको हमने क्या कहा, ट्रोफोब्लास्ट। ये जो कैविटी है इसको क्या कहा, ब्लास्टोसिस्ट कैविटी। ये पूरा स्ट्रक्चर जब कैविटी इसके अंदर ये क्या आ गई, दिस इज कैविटी। जैसी कैविटी बनती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लास्टोसिस्ट। क्या बोलते हैं, ब्लास्टोसिस्ट। इस पूरा स्ट्रक्चर मोरुला के बाद क्या बनेगा, ये ब्लास्टोसिस्ट बाहर से दिख रहा है और ये ब्लास्टोसिस्ट अंदर से है, ठीक है ना, डे 5 में। तो एक तरफ सेल खिसक जाते हैं बल्क में, उसको हम लोग एम्ब्रियोब्लास्ट कहते हैं। जो एक लेयर रहती है उसको हम ट्रोफोब्लास्ट कहते हैं। अंदर एक कैविटी है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्लास्टोसिस्ट कैविटी कहते हैं। और इस कैविटी को ही दूसरा नाम क्या है, ब्लास्टोसील। दूसरा नाम क्या है, ब्लास्टोसील। क्लियर है। Once the blastocyst cavity is formed, एक बारी जब ये ब्लास्टोसिस्ट कैविटी बन जाती है, the developing mass is called blastocyst. ठीक है, जैसे ही कैविटी बनेगी तो इसे हम ब्लास्टोसिस्ट कहना स्टार्ट कर देंगे। तो ध्यान रखेंगे, फिर से देखें, सबसे पहले क्या है, जाइगोट फोर सेल स्टेज में सबसे पहले स्टार्टिंग में जो सेल टूटते हैं उन्हें ब्लास्टोमेयर्स कहते हैं। फिर क्या बना, मरूला बनता है, मरूला के बाद क्या बनता है, ब्लास्टोसिस्ट बन गया। क्या बन गया, ब्लास्टोसिस्ट। और जो उसके अंदर कैविटी है उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, ब्लास्टोसील कहते हैं। ठीक है, जैसी कैविटी बनती है इसको ब्लास्टोसिस्ट कह दिया जाता है। Though it now has hundreds of cells, the blastocyst is still about the same size the original zygote. भले यहाँ पर अभी 100 से ज्यादा सेल या 100 के करीब सेल हो गए हैं, लेकिन स्टिल अभी भी इसका साइज जाइगोट जितना ही है। क्लियर है बातें भाई? क्योंकि अभी ये फैलोपियन ट्यूब से निकला ही है ना, फैलोपियन ट्यूब में बढ़ जाएगा तो फैलोपियन ट्यूब में दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, चलें आगे। तो ये बेटा क्लीवेज वाला पार्ट है कि किस तरीके से क्लीवेज हो रहा है, और फिर आगे हम implantation की तरफ बढ़ेंगे। यहां से चीजें थोड़ी समझने वाली है। अब क्या कह रहा है, during the formation of blastocyst, जिस समय ब्लास्टोसिस्ट बन रहा है, two distinct cell population arise, दो अलग तरह की सेल पॉपुलेशन अराइज होती हैं, बनती हैं, द एम्ब्रियोब्लास्ट एंड ट्रोफोब्लास्ट। ठीक है ना, ये मैंने समझा दिया। जब ब्लास्टोसिस्ट बनता है तो दो तरह की लेयर्स बन जाती हैं। कौन कौन सी दो लेयर्स हैं हम लोग जान रहे हैं इसको, है ना। एक लेयर कौन सी है, एम्ब्रियोब्लास्ट, और एक लेयर क्या है, ट्रोफोब्लास्ट। दो लेयर बन जाती है सेल्स की, यानी सेल्स दो में डिवाइड, दो तरीके से अरेंज हो जाते हैं। द एम्ब्रियोब्लास्ट, और इसको हम इनर सेल मास भी कहते हैं, is located internally and eventually develop into embryo. जो एम्ब्रियोब्लास्ट होता है यही बाद में एम्ब्रियो में डेवलप हो जाता है। The trophoblast is the outer superficial layer. Trophoblast जो है बाहर की सुपरफिशियल लेयर होती है, जैसे कि फुटबॉल की एक सबसे ऊपर की परत होगी ना, तो उसी को हम ट्रोफोब्लास्ट बोल देंगे। Of cell and develop into outer chorionic sac and surround the fetus and placenta. जो कोरियोनिक सैक होता है, एक तरह की जो ऊपर की लेयर होती है फीटस की, ये उसको बनाने में हेल्प करता है। Around the fifth day after fertilization, पांचवें दिन होते होते the blastocyst hatches from the zona pellucida. अब जाकर के जो ब्लास्टोसिस्ट है वो जोना पेलुसिडा से बाहर आएगा, यानी कि जोना पेलुसिडा यहाँ पे टूट जाएगा, ब्लास्टोसिस्ट बाहर आता है। ठीक है, this shedding of zona pellucida is necessary. ये जो शेडिंग है जोना पेलुसिडा की, ये जरूरी है। अगर यहाँ पे जोना, जोना पेलुसिडा टूटेगा नहीं तो आगे जाके ये इम्प्लांट नहीं हो पाएगा। इम्प्लांट का मतलब क्या है समझेंगे अभी हम लोग। ठीक है, next step, next step implantation. तो implantation यानी कि अटैचमेंट, उस जाइगोट का जो कि अब ब्लास्टोसिस्ट बन चुका है उसका जाकर के एंडोमेट्रियम लेयर में चिपकना जरूरी है, वरना बेबी कैसे ग्रो करेगा। तो इसीलिए जोना पेलुसिडा टूट जाता है। आ, ठीक है, जब वो अटैच हो जाएगा जाके उससे तो क्या-क्या बन जाएंगे, वस्कुलर ग्लैंडुलर एंडोमेट्रियम लाइनिंग, यानी कि जब ये जोना पेलुसिडा से निकल के बाहर आ जाएगा और इम्प्लांट हो जाएगा, इम्प्लांट होने के बाद मदर्स की जो एंडोमेट्रियम है और फीटस है उसके बीच में क्या-क्या बनना स्टार्ट हो जाएंगी, Glandular epithelial lining of uterus, यानी कि जो एक तरह से ब्लड वेसल्स का बनना स्टार्ट हो जाएगा। क्या बनना स्टार्ट हो जाएगा? ब्लड वेसल्स, और एक दूसरे में खून का आदान प्रदान शुरू होगा। डायरेक्ट नहीं जुड़ेंगे खून से, समझाऊँगा अभी। खून डायरेक्ट अटैच नहीं होता, केवल क्या होता है, एक ऐसा सिचुएशन क्रिएट होती है placenta वाली कि न्यूट्रिएंट्स का आदान प्रदान होगा, खून का आदान प्रदान नहीं होता है। अब एक टर्म और आता है बेटा जो तुम लोगों को पता होना चाहिए, stem cells. This is also for knowledge, जरूरी है, बेसिक नॉलेज है, एज ए फार्मासिस्ट तुम लोगों को पता होना चाहिए। स्टेम सेल्स क्या होते हैं? स्टेम सेल्स जब हम बोल, जब भी हम बात करेंगे ना स्टेम सेल्स बोलेंगे तो स्टेम सेल्स का मतलब रहेगा आर अनस्पेशलाइज्ड सेल्स। अनस्पेशलाइज्ड यानी कि स्पेशलाइज्ड का मतलब क्या है, जिस सेल ने कुछ काम कर लिया, जैसे कि हमारी आँख में जो सेल्स हैं वो देखने के लिए क्या है, स्पेशलाइज हो गई हैं। कान के सेल्स सुनने के लिए स्पेशलाइज हो गए हैं। लेकिन जब सबसे शुरुआत की बात करूँ तो ये सारे सेल शुरुआत में क्या थे, जाइगोट ही तो था, उसमें से कुछ सेल देखने लगे, कुछ सेल सुनने लगे। तो जब कोई सेल कोई खास काम करने लगते हैं तो हम कहते हैं सेल स्पेशलाइज हो गए हैं, और स्टेम सेल्स अनस्पेशलाइज। ठीक है, यानी कि अभी मैं बात करूँ तुमसे तो ये जो सेल्स तुम देख रहे हो यहाँ पर, ये सेल्स कैसे हैं, अनस्पेशलाइज सेल है ना, कोई खास काम, कोई स्पेशल फंक्शन नहीं है इनका। आगे जाके भविष्य में कोई सेल आँख बनेगा, कोई कान बनेगा, तब वो स्पेशलाइज हो जाएँगे। और जब तक इनका कोई खास काम नहीं होता है तब तक हम इनको स्टेम सेल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Stem cells. क्लियर है बात, समझ में आई? ठीक है, तो क्या कह रहा है, stem cells are unspecialised cells that have the ability to divide for indefinite period. और इनके अंदर एक क्षमता होती है कि अनंत काल तक डिवाइड कर सकते हैं, इनडेफिनेट पीरियड तक डिवाइड कर सकते हैं ये, and give rise to specialised cell, और फाइनली एक खास सेल्स को पैदा करते हैं। होते रहेंगे होते रहेंगे, कोई कान बनेगा, कोई लिवर बनेगा, कोई किडनी बनेगा, तो किडनी के सेल्स अलग हैं, लिवर के सेल्स अलग हैं, वो स्पेशलाइज हो गए हैं। A zygote fertilised ovum, zygote को क्या कहते हैं, fertilised ovum is a stem cell. वो क्या होता है, स्टेम सेल होता है। पूरा जाइगोट क्या होता है, कुछ भी बना सकता है, because it has a potential to form the entire organism. अब उसके अंदर एक ऐसी क्षमता है कि पूरे ऑर्गेनिज्म को तैयार कर सकता है, इसलिए उसको स्टेम सेल कहते हैं। A zygote is known as totipotent. Totipotent मतलब ऐसी क्षमता कि पूरा का पूरा नया ऑर्गेनिज्म तैयार कर दे। कोई भी ऐसा सेल जो पूरे के पूरे नए ऑर्गेनिज्म को बना सके, ऐसे सेल्स को हम लोग क्या कहते हैं, टोटीपोटेंट सेल्स कहते हैं। और यहाँ पे हम लोग क्या कह रहे हैं इसे, totipotent stem cells. Power to develop into complete organism, इसके अंदर पावर है डेवलप करने के लिए पूरा का पूरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म। नाउ इनर सेल मास, जो इनर सेल मास होता है, अब क्योंकि ये यहाँ पे देखो, यहाँ पे आके डिवाइड हो गया ये, है ना, कुछ सेल्स ट्रोफोब्लास्ट बन चुके हैं और कुछ सेल एम्ब्रियोब्लास्ट बन चुके हैं, बन चुके हैं। इसका मतलब ट्रोफोब्लास्ट सेल्स के अंदर अब वो क्षमता नहीं है जो क्षमता एम्ब्रियोब्लास्ट के अंदर है, और एम्ब्रियोब्लास्ट के अंदर वो क्षमता नहीं है जो ट्रोफोब्लास्ट के अंदर है। यानी कि ट्रोफोब्लास्ट क्या बनाएंगे, कोरियोनिक सेक, और एम्ब्रियोब्लास्ट आगे जाके एम्ब्रियो बनेगा। तो दोनों की क्षमताएं अलग अलग, यानी कि दोनों यहां पर स्पेशलाइज हो गए हैं कुछ हद तक, कुछ हद तक स्पेशलाइज हो गए। तो वही चीज है यहां पर कि inner cell mass called pluripotent cells या pluripotent stem cells can give rise to many but not all. कई सारे ऑर्गन्स को ग्रो करवा सकता है बट सारे नहीं, इसीलिए इसको क्या कहा गया, प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स कहा गया। Can give rise to many but not all different types of cell. Later pluripotent stem cells can undergo further specialization. अब ये जो स्टेम सेल्स होते हैं ये कुछ और आगे जाकर के स्पेशलाइज हो जाते हैं और बदल जाते हैं मल्टीपोटेंट स्टेम सेल्स। ठीक है, stem cells with specific function. अब यहां पर जो स्टेम सेल्स हैं उनके भी कुछ फंक्शंस आ गए हैं, यानी कि अगर हम गौर से देखें तो स्टेम सेल, प्लूरिपोटेंट सेल और फिर क्या है, मल्टीपोटेंट सेल। ठीक है, ये तो टोटीपोटेंट हो गया, पूरा ऑर्गेनिज्म बना सकता है। प्लूरिपोटेंट कुछ बना सकता है, कुछ नहीं। मल्टीपोटेंट और कम, कुछ कुछ ही बना पाएगा, इसके मुकाबले कम काम कर पाएगा, यानी कि ये जितने नई चीजें बना पाएगा ये उतने नई चीजें नहीं बना पाएगा। ठीक है ना। अब जैसे कि बात करें मल्टीपोटेंट में एग्जांपल्स क्या है, include keratinocytes that produce new skin cells, myeloid and lymphoid stem cells that develop into blood cells and spermatogonia that give rise to sperm cells. Multipotent में कौन आ गया, स्पर्मेटोगोनिया, इसको तो जानते हो अच्छे से। तो स्पर्मेटोगोनिया के अंदर केवल एक ही क्षमता है कि वो स्पर्म सेल बना सकता है, बाकी कोई काम नहीं कर सकता। ये आए कहां से, प्लूरिपोटेंट से आए। प्लूरिपोटेंट कहां से आए, स्टेम सेल से आए। ठीक है ना। तो ये स्टेम सेल वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। ये वाले टर्म्स ही काफी सारे आते हैं बीच बीच में, तो क्लियर होना चाहिए। अब fertilization के बाद जो नेक्स्ट स्टेप हमारे पास आता है वो क्या है, implantation. ठीक है, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। आराम से रिलैक्स होकर के पानी वानी पी लो, मुंह धुल लो और इसको फिर हम लोग एक ही बार में खत्म करते हैं। ओके, पांच मिनट का ब्रेक, फिर शुरू करते हैं। पी लिया पानी वानी, हो गए फ्रेश, स्टार्ट करें, चलो आ जाओ। अब ध्यान से सुनना चीजें, ठीक है। implantation का मैं स्टार्टिंग में थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं, ठीक है, जिससे कि क्या रहेगा कि एक माइंड में पिक्चर सेट हो जाएगा कि हम लोग पढ़ के आ रहे हैं, अब आगे होने क्या वाला है। हमारा क्या बन के तैयार हो गया था बेटा, ब्लास्टोसिस्ट बन के तैयार हो गया था। ठीक है, ब्लास्टोसिस्ट बन के तैयार हो गया है। अब अगर तुम लोगों को याद हो, ये जो डायग्राम है, इस डायग्राम को देखो मैं ऐसे दिखाता हूं। हम्म।
ठीक है, स्ट्रक्चर तो पता ही चल गया होगा, ये फैलोपियन ट्यूब है, ठीक है, ये दिस इज द एंडोमेट्रियम, ये क्या है, एंडोमेट्रियम। अब देखो क्या हुआ है कि यहां से आते आते ये बहुत सारे सेल्स हैं, दिस इज ब्लास्टोसिस्ट। अब जो ब्लास्टोसिस्ट है ये यहां पर आएगा और इससे आकर के अटैच होएगा, ज्यादा बड़ा बना दिया, ठीक है ना, ये इससे आके अटैच होगा एंडोमेट्रियम से, ये वही वाला दे रखा है, this is the endometrium of uterus, और ये ब्लास्टोसिस्ट आकर के इससे अटैच हो रहा है और अंत में ये ब्लास्टोसिस्ट अंदर घुस जाएगा, यानी कि इसको मैं अगले स्टेप में बता दूं, मैं अगले स्टेप में कहां चला जाएगा ये, दिस इज द मायोमेट्रियम, थोड़ा सा मायोमेट्रियम में रहता है और बाद बाकी एंडोमेट्रियम में पूरा अंदर चला जाता है, ताकि कोई भी किसी भी संभावना में ये यहां से छूटे नहीं, क्योंकि यहां से छूट गया तो बेटा क्या होता है, अबॉर्शन, जिसे कहते हैं ना गर्भपात हो गया, ठीक है ना। तो ये अंदर चला जाएगा, ये जो अंदर चला गया इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, implantation, की ये इंप्लांट हो गया, कोई चीज किसी के अंदर चली जाती है, सेट हो जाती है, दैट इज कॉल्ड इंप्लांट। तो यही डायग्राम है, अगर ये पिक्चर दिमाग में सेट हो गई है तो अब ये डायग्राम भी सेट कर लो। देखो ये है endometrium uterus, endometrium of uterus, यहां से लेके यहां तक पूरा क्या है, एंडोमेट्रियम ऑफ यूट्रस जो मैं बता रहा था ये। और ये मेरा क्या है, ब्लास्टोसिस्ट था जो अब क्या कर गया है, पूरा अंदर चला गया है, ठीक है ना। अच्छा, जब ये अंदर जाता है तो अंदर का बहुत सारा लेयर में टूट फूट होती है, लैक्यूने बन जाते हैं, लैक्यूने मतलब एक गड्ढे जैसी चीजें बन जाती हैं, स्पेस क्रिएट हो जाता है। इन स्पेस में ये स्पेस आगे जाके जुड़, जुड़ जाएंगी, ठीक है ना, और एक बड़ा सा स्पेस क्रिएट करेंगे। इन स्पेस में आता है मदर का ब्लड, देखेंगे अभी इसी चीज को, ठीक है ना। इन स्पेस में क्या होता है, जैसे ब्लड वेसल्स हैं ये, इन स्पेस में मदर का ब्लड आता है और इसी स्पेस में आगे जाके हम देखेंगे जो बच्चे से जो placenta होता है ना, उसकी ब्लड वेसल यहां तक आती है, और ब्लड वेसल्स क्या रहेगा, ब्लड वेसल्स की बीच में एक लेयर रहती है और यहां से खाने का आदान प्रदान होता रहता है। समझेंगे अभी बात को इसको डिटेल में, ऐसे समझ में नहीं आएगा। तो फिलहाल मैं ये बता रहा था, जब ये अंदर घुसता है तो थोड़ी टूट फूट भी होती है अंदर, लैक्यूने क्रिएट होते हैं, ठीक है ना। और जो सबसे ऊपर की लेयर होती है ट्रोफोब्लास्ट, जो ट्रोफोब्लास्ट होती है वो दो पार्ट में टूट जाता है, एक होता है साइटोट्रोफोब्लास्ट, एक होता है सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट। साइटोट्रोफोब्लास्ट अटैच रहता है एम्ब्रियो से, और सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट जो होती है वो ऊपर की लेयर होती है। सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट क्या है ये, ये देखो, ये जो लैक्यूने बन रहे हैं ये, ये सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट वाले हैं ये, ठीक है ना। तो अभी हम इसको और डिटेल में समझेंगे। तो ये जो पूरा अंदर घुस गया है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, implantation. ट्रोफोब्लास्ट लेयर याद आ रही है, ट्रोफोब्लास्ट This is a trophoblast. ये जरूर याद रख लेना, बस ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। इसकी ये आगे जाकर के दो हिस्सों में टूट जाता है, दो हिस्सों में डिवाइड होता है, साइटोट्रोफोब्लास्ट और सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है ना। इसका यूज आएगा अभी आगे, समझने में आसानी रहेगी चीजों को। अब पढ़ते हैं implantation क्या कह रहा है अभी। About six days after fertilization, fertilization होने के लगभग छह दिन के बाद the blastocyst loosely attaches to the endometrium. Blastocyst जो है वो लूजली, स्टार्टिंग में आके लूजली हल्के से जाके अटैच होता है, ठीक है, in a process called implantation. About seven day after fertilization, और सातवें दिन होने के बाद the blastocyst attaches to the endometrial endometrium more firmly, और सातवें दिन और स्ट्रांगली अटैच हो जाता है उससे। Endometrial glands in the vicinity enlarge, जो एंडोमेट्रियल ग्लैंड्स इसके आसपास में होती है ना, वो क्या होती हैं, वो थोड़ी सी बड़ी बड़ी हो जाएंगी, ठीक है ना। जो ग्लैंड्स हैं ये थोड़ी सी बड़ी बड़ी हो जाएंगी, इनलार्ज हो जाती हैं, ठीक है। And the endometrium become more vascularised, और एंडोमेट्रियम में खून की मात्रा और ज्यादा बढ़ जाती है। वस्कुलराइज मतलब ब्लड वेसल्स बढ़ गई, खून की मात्रा और बढ़ती है, ठीक है। फॉर्म्स न्यू ब्लड वेसल्स, खून की मात्रा कैसे बढ़ेगी, नई नई ब्लड वेसल्स बन जाती हैं। The blastocyst eventually secretes enzyme, और अंत में आखिरकार जो ब्लास्टोसिस्ट है वो यहां पर, जहां से आके चिपका हुआ है, यहीं पर कुछ एंजाइम छोड़ता है। एंड बरोस, बरोस मतलब अंदर घुस जाना, बरोस मतलब किसी की मतलब बरो होता है ना एक तरह, बरो मतलब छेद कर देना। And burrows into the endometrium, और एंडोमेट्रियम के अंदर घुस जाता है। And become surrounded by it, और ऊपर से उसकी कवरिंग चढ़ जाती है, किसकी, एंडोमेट्रियम की। ये एंडोमेट्रियम के ऊपर से कवरिंग आ गई है, हो गया implantation, ठीक है। अब कुछ बातें समझनी है हमको यहां पर। About eight days after fertilization, ठीक है, the trophoblast develop into two layer. अब ये अंदर घुस चुका है, ट्रोफोब्लास्ट दो लेयर में टूट जाता है। In the region of contact between the blastocyst and endometrium, ठीक है, जहां पर ये अटैच हुआ है उस हिस्से पर जो ट्रोफोब्लास्ट है वो दो लेयर में ब्रेक कर जाता है, ठीक है, वो दो लेयर में ब्रेक कर जा रहा है, ठीक है। These are syncytiotrophoblast and a cytotrophoblast between the embryoblast and syncytiotrophoblast. तो यानी कि यहां से एक बात हमें समझ में आ रही है, ये दो लेयर में टूट रहा है, साइटो साइटोट्रोफोब्लास्ट और सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट, और जो साइटोब्लास्ट है, साइटोट्रोफोब्लास्ट है, वो बिटवीन किसके बीच में है, एम्ब्रियोब्लास्ट एंड सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट। ये हमारा एम्ब्रियोब्लास्ट है इधर पे, जहां पे बहुत सारे सेल्स हैं, और सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट के बीच की लेयर जो है वो कौन सी है, साइटोट्रोफोब्लास्ट है। तो two layer of trophoblast become part of the chorion, ये आगे जाकर के कोरियोन का हिस्सा हो जाते हैं। कोरियोन क्या है, one of the fetal membrane, जो ऊपर बच्चे के ऊपर एक झिल्ली सी रहती है ना, कवरिंग रहती है, उसको मेम्ब्रेन होती है, as they undergo further growth, ठीक है। ये दोनों जो लेयर होती हैं, अभी थोड़ा सा काम रहेगा इनका, बाद में जाके ये कोरियोन का हिस्सा बन जाती हैं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। ड्यूरिंग implantation, अच्छा ये सिंसाइटोब्लास्ट ट्रोफोब्लास्ट मैंने बताया कि ये ट्रोफोब्लास्ट से पार्ट टूट के बना है, क्योंकि इनका अभी आगे थोड़ा सा यूज आने वाला है। अदरवाइज जो हमारा जो implantation है ना, बरो वाला सराउंडेड बाय इट, ये पार्ट यहाँ पे खत्म हो जाता है implantation, ठीक है ना। During implantation the syncytiotrophoblast secretes enzyme that enable the blastocyst to penetrate the uterine lining. तो देखो जैसे ये जब यहाँ पे अटैच होता है ना हल्का सा, और यहाँ पे दो लेयर टूटती हैं, तो यहाँ पे जो सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट है, जो बाहर वाली परत होती है, ये कुछ एंजाइम छोड़ता है दैट इनेबल द ब्लास्टोसिस्ट, और उस एंजाइम की वजह से ब्लास्टोसिस्ट उसके पास वो क्षमता आती है कि वो छेद कर सके, पेनिट्रेट कर सके यूट्रिन लाइनिंग में, है ना, जो यूट्रस की लाइनिंग है एंडोमेट्रियम में, छेद करके अंदर जाना है, वो क्षमता कहां से आ रही है इसके अंदर? जो सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट जो आउटर परत होती है वो कुछ एंजाइम सिक्रीट करता है, ठीक है। तो वो जो एंजाइम सिक्रीट करता है वो जो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग होती है उसको डाइजेस्ट कर लेता है, मतलब तोड़ देता है, ठीक है। Eventually the blastocyst become buried, buried मतलब अंदर धस जाता है, in the endometrium and inner one third of the myometrium. और एंडोमेट्रियम धस गया और मायोमेट्रियम में कितना है, वन थर्ड, यानी कि अगर मायोमेट्रियम की लेयर को इतना मोटा मान लिया जाए, अगर ये मायोमेट्रियम है और ये एंडोमेट्रियम है, तो लगभग लगभग वन थर्ड की बात कर लें तो लगभग ये ऐसे वन थर्ड मायोमेट्रियम में और बाद बाकी पूरा एंडोमेट्रियम में। तो इसीलिए ट्रोफोब्लास्ट और सॉरी सिंसाइटोब्लास्ट और साइटोट्रोफोब्लास्ट को मैंने इसीलिए यहाँ पे बताया, क्योंकि सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट की ही कुछ एंजाइम छोड़ता है जिसकी हेल्प से ब्लास्टोसिस्ट, पर देखो टर्म्स बहुत सारे हैं इसमें, ठीक है ना, टर्म्स पकड़ने पड़ेंगे। ब्लास्टोसिस्ट क्या करता है, छेद करके वो अंदर सेटल हो जाता है। क्लियर है? तो ये हमारा कहीं ना कहीं जो implantation वाला पार्ट है, आई थिंक कवर अप है। यहां पर समरी देख लें इसकी implantation की, है ना, बच्चों को समरी बड़ी अच्छी लगती है यार, वाह छोटा सा आ गया। अब मजा तभी आता है जब पुराना समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या होता है, जाइगोट, उसके अंदर माइटोसिस हो रही है, ठीक है, जिसको हम क्लीवेज भी कहते हैं। माइटो जो अंदर सेल्स बनते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, ब्लास्टोमेयर्स। दो चार सोलह आठ सोलह तक हो जाता है। जब तक सोलह आठ से लेकर सोलह तक हो जाता है तो उसको हम लोग फिर क्या बोल देते हैं, मरूला बोल देते हैं, ठीक है। उसके अंदर और माइटोसिस होती है और बहुत सारे सेल्स बन जाते हैं, ठीक है ना, क्या बन जाता है, ब्लास्टोसिस्ट बन जाता है। तो मरूला के बाद ब्लास्टोसिस्ट बनने में यूट्रिन मिल्क का हेल्प होता है, या यूट्रिन मिल्क की वजह से सेल्स रीअरेंज होते हैं, ठीक है, वाला पार्ट हमने वहां पढ़ा हुआ है। मरूला के बाद क्या बना, blastocyst, and blastomeres of blastocyst arrange into outer layer called trophoblast and inner cell mass, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्ब्रियोब्लास्ट। इनर सेल मास को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्ब्रियोब्लास्ट लिख देना, ठीक है ना। आउटर लेयर को ट्रोफोब्लास्ट, इनर सेल मास को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्ब्रियोब्लास्ट। एम्ब्रियोब्लास्ट आगे जाकर के एम्ब्रियो बदल जाता है, ट्रोफोब्लास्ट अटैच करता है किसको, एंडोमेट्रियम से।
हो गई सारी समरी, अब समझ में आ रहा है। अच्छा हाँ ट्रोफोब्लास्ट में दो लेयर थी, सिनसाइटोब्लास्ट और साइटोट्रोफोब्लास्ट और सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट। अब जो अटैच कर गया है तो uterine cell divide and cover the blastocyst. Uterine cell divide करते हैं और ब्लास्टोसिस्ट को पूरा कवर कर लेते हैं and become embedded in the uterus, और जो ब्लास्टोसिस्ट है पूरा यूट्रस के अंदर धस चुका है। तो ये समरी है, समरी तभी समझ में आएगी जब पूरी प्रोसेस पता होगी। तो दो नंबर के हिसाब से ये पूरा लिख के आ सकते हो, दो नंबर में अगर आता है, पाँच नंबर में आता है बेटा थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इसको भी लिख दोगे तब भी चल जाएगा, लेकिन फिर नंबर दो ढाई मिलेंगे यहाँ पर। तो पाँच नंबर में आया तो थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है, ठीक है ना, क्लियर है बातें। अब एक पॉइंट जो थोड़ा सा जानने के लिए जरूरी है, जो बच्चों के मन में क्यूरियोसिटी रहती है कि आखिरकार कब कब एक बच्चे में दिल धड़कने लग जाता है। तो समझो, at the beginning of third week angiogenesis, third week सातवां हफ्ता की शुरुआत में एंजियोजेनेसिस होती है, the formation of blood vessels begins, ठीक है। The heart forms from day 18 to 19, ठीक है ना। तो हार्ट बनेगा और साथ साथ में 21 उसके बाद क्या बन रही है, ब्लड वेसल्स बन रही है, यानी कि सबसे पहला ऑर्गन 21 दिन भी नहीं हुए हैं, तीसरे हफ्ते में ही हार्ट बन गया है। और तब से लेकर के मरते दम तक आप आदमी 100 साल जिए, 50 साल जिए, चाहे 45 साल जिए, जब तक इंसान जिंदा रहता है वो हार्ट काम करना बंद नहीं करता है। सोचो कितना काम करता है हार्ट, है ना। डे 18 या 19 में हार्ट हमारा बन जाता है। ओके, अब एक टॉपिक आता है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे हमको placenta समझना है। तो placenta को समझने के लिए एक टॉपिक हमें समझना पड़ेगा, कोरियोनिक विलाई, और बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये कि बच्चा माँ से, हम कहते हैं placenta की हेल्प से लेता है, बट कैसे? फिर एक क्वेश्चन ये भी अराइज होता है कि दोनों का खून तो आपस में मिलता नहीं है, फिर ये सप्लाई कैसे हो रही है खाने पीने की? आओ देखते हैं। कोरियोनिक विलाई, ठीक है। तो कोरियोनिक विलाई क्या है? As the embryonic tissue, embryonic tissues invade the uterine wall. भाई ब्लास्टोसिस्ट था ना, घुस गया अंदर, तो वहाँ पे जो टिश्यूज वगैरह होंगे यूट्रिन वॉल को क्या करेंगे, इन्वेड करेंगे और घुसने की कोशिश करेंगे उसके अंदर। Maternal uterine vessels are eroded, जो मदर के यूट्रिन वेसल्स होते हैं, यानी कि जो ब्लड वेसल्स वगैरह होते हैं यूट्रस के अंदर, वो इरोड, टूट फूट, उनका टूटना फूटना शुरू हो जाता है। And maternal blood fills spaces, जब वो ब्लड वेसल्स टूटती हैं तो वहाँ पर जगह क्रिएट होगी, जो बता रहा था लैक्यूने, वहाँ पर उनका ब्लड क्या होता है, भर जाता है मदर का, called lacunae within the invading tissue, जहाँ जहाँ पर तोड़फोड़ हुई है। लैक्यूने यूनाइट, लैक्यूने क्या करेंगे, आपस में जुड़ जाएँगे टू फॉर्म इंटरवाइलस स्पेस, एक बड़ी जगह बना लेते हैं जिसको हम इंटरवाइलस स्पेस कहते हैं, which is filled with maternal blood, और ये मदर के खून से भरा रहता है। अब बात को समझना, ठीक है।
हम्म, ये देखो, बात को थोड़ा सा यहाँ समझाने की कोशिश करता हूँ। ये अपना ब्लास्टोसिस्ट धीरे धीरे इस तरीके से बन गया है, ये एमनियोटिक कैविटी, ये एम्ब्रियो थोड़ा सा बनना स्टार्ट हो गया है, एग यॉक वगैरह है। तो इसकी आउटर कवरिंग थी ना जो घुस गया था अंदर, ये देखो साइड साइड में ना इस तरीके से, ये देख रहे हो, ये ये इस तरीके से स्ट्रक्चर एक तरह से समझ लो कि कीलें जैसी निकल गई हैं और जो मदर के यूट्रस में क्या कर गई हैं, घुस रही हैं। जो मटर के यूट्रस में क्या कर रही हैं, घुस गई हैं, और यहाँ पर इन्होंने तोड़फोड़ मचा दी है। क्या मचा दी है? तोड़फोड़ मचा दी है। अब देखो तोड़फोड़ मचाने की वजह से ये देख रहे हो ये जगह, ठीक है, ये जगह, तो ये जो है तोड़फोड़ मचाने की वजह से जगह क्रिएट हो गई जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इंटरवाइलस। अच्छा, ये जो मैं बता रहा हूं इस तरीके से ब्लड वेसल्स अंदर घुसने की कोशिश करी है, इनके ऊपर एक कवरिंग सी रहती है। ये जो अंदर इस तरह से जो बच्चे का देखो यहां से पूरा क्या सप्लाई जा रही है, ये अम्बिलिकल कॉर्ड होती है, ठीक है, और ये जो बच्चे के अम्बिलिकल कॉर्ड से होते हुए ब्लड वेसल्स जा रही हैं, यही क्या करती है, मदर के यूट्रस वॉल के अंदर घुसने की कोशिश करती हैं, ठीक है ना। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, विलाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोरियोनिक विलाई। कुछ इस तरीके से होते हैं। बच्चे के अंदर से कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर निकलता है, ये जो मदर के यूट्रस में घुसने की कोशिश करता है। एक्चुअली उसे लेना क्या है, ब्लड की सप्लाई, खाना पीना लेना है। तो जब वो मदर के यूट्रस में अंदर घुसता है इस तरीके से, तो वहां तोड़फोड़ मचाता है। तोड़फोड़ मचाने की वजह से क्या होती है, छोटे छोटे जगह क्रिएट होती है और उन जगहों में खून भर जाता है, और वो जगह आपस में यूनाइट होकर के थोड़ी सी बड़ी जगह बन जाती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरवाइलस स्पेस। यानी कि एक विलाई ये है, एक विलाई ये है, कोरियोनिक विलाई, उसके बीच की जो जगह आ गई उसको क्या कहते हैं हम लोग, इंटरवाइलस स्पेस। और इसी जगह में मदर का खून आके भर जाता है। उसका भी डायग्राम अभी दिखाऊंगा, ठीक है। ये देखो मैटरनल साइनसॉइड है, यहीं से आकर के ये मदर का खून आकर के यहां भर जाता है। और फिर जो बच्चा होता है, यहां पे मदर का खून है, यहां पे जो भी ऑक्सीजन है, न्यूट्रिएंट्स हैं, वो यहां से यहां आते हैं, यहां से इसके ब्लड में जाते हैं, ब्लड से बच्चे में जाते हैं। खून आपस में मिक्सअप नहीं करेगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। ये कनेक्टिंग स्टॉक यानी कि जो बाद में अम्बिलिकल कॉर्ड में बदल जाता है, ठीक है ना, ये वो चीज है, ये वाला भी बच्चे का अम्बिलिकल कॉर्ड है, ठीक है। ब्लड कैपिलरीज हैं ये बच्चे की, ठीक है, आर्टरीज और वीन्स वगैरह हैं यहाँ पर। और ये देखो साइटोट्रोफोब्लास्ट, ये कोरियोन है अंदर की तरफ, और बाहर की तरफ क्या है ये सिन साइटोट्रोफोब्लास्ट। इसकी कवरिंग रहती है, इसकी क्या रहती है, कवरिंग रहती है। और इसकी कवरिंग के अंदर बच्चे के ब्लड वेसल्स रहते हैं, और इसी को जो कोरियोन के अंदर बच्चे के ब्लड वेसल्स हैं जो मदर के यूट्रस में घुस गए हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कोरियोनिक विलाई। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कोरियोनिक विलाई। इसी को कई बार हम लोग बोलते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, इस तरीके से ये देखो ऐसे करके घुस गए हैं, ठीक है। इधर ये यूट्रस है ये, ठीक है, मैटरनल साइनसॉइड, ये जो पार्ट है ये, ये किसका है, मदर का पार्ट है ये, यूट्रिन का। क्लियर है बातें? आप समझते हैं इसको, यहां से अगर कुछ बातें समझ में आई हो तुमको।
Okay, the finger like projection consist of chorion. Chorion के अंदर क्या क्या है? जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है उसमें क्या होता है, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है इस तरीके से, ये कोरियोन कहते हैं। कोरियोन के अंदर क्या क्या है? सिनसाइटियोट्रोफोब्लास्ट सराउंडेड बाय साइटोट्रोफोब्लास्ट, उल्टा हो गया I think, cytotrophoblast surrounded by syncytiotrophoblast. ठीक है, आगे आते हैं। That project into the endometrial wall of uterus. ये एंडोमेट्रियम वॉल है, उसके अंदर प्रोजेक्ट हो गए हैं, घुस गए हैं जाकर के, कॉल्ड कोरियोनिक विलाई। अब हम इनको क्या नाम दे दिया है? Chorionic villi. क्लियर है बेटा अच्छे से? ये आगे जाके जब placenta पढ़ेंगे तो वहां पे कोरियोनिक विलाई से ही सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। Blood capillaries develop into chorionic villi. शुरुआत में तो केवल ये दो लेयर आके घुसती हैं, बाद में इनके अंदर ये ब्लड वेसल्स भी क्या करती हैं, ग्रो कर जाती हैं, डेवलप कर जाती हैं। Develop into chorionic villi which connect embryonic heart by umbilical arteries. और फाइनली जो अम्बिलिकल, अम्बिलिकल कॉर्ड से होता हुआ ये बच्चे के हार्ट से जाकर कनेक्ट हो जाता है, ठीक है, आर्टरीज और वीन से थ्रू कनेक्टिंग स्टॉक। ठीक है, ये आर्टरीज और वीन्स कहां से जा रही है? कनेक्टिंग स्टॉक, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, बच्चे की नाल भी बोलते हैं, ठीक है, अम्बिलिकल कॉर्ड भी कहते हैं, which will eventually become the umbilical cord. जो कनेक्टिंग स्टॉक है यही बाद में आखिर में जाके क्या बन जाता है, अम्बिलिकल कॉर्ड बन जाता है। तो ये बात समझ में आई कि किस तरीके से बच्चे ने अपना कोरियोनिक विलाई को धंसा दिया है मदर के यूट्रस के अंदर, और वहां से जो न्यूट्रिएंट्स है अब उनको वो लेगा। अब देखो यहां पर अगर डायग्राम दिखाता हूं मैं अगला वाला, ठीक है, थोड़ा सा समझते हैं। यहां पर कोरियोनिक विलाई है तो वो चीज समझ में आ जाएगी। देखो बेटा ये है कोरियोनिक विलाई, ठीक है, ये है अपना स्टॉक, समझते जाना, ये स्टॉक है जिसको हम लोग अम्बिलिकल कॉर्ड भी कहते हैं। इसके अंदर क्या है, अम्बिलिकल आर्टरीज, अम्बिलिकल वीन्स, ठीक है, ये इस तरह से निकल करके इसके ऊपर क्या है, ये साइटोट्रोफोब्लास्ट और सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट इस तरीके से निकल आया है ये। अब ये जो स्पेस है, ये जो स्पेस है, ये स्पेस क्या था, देखो ये है कोरियोनिक विलाई, शुरुआत में ऐसा होता है, फिर बाद में इनके अंदर ब्लड वेसल्स डेवलप कर जाती हैं, ठीक है। और ये जो स्पेस है, ये जो स्पेस है, ये स्पेस, ये स्पेस, ये स्पेस, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, intervillous space containing maternal blood. अब हुआ क्या था, जब ये बन रहे थे इन्होंने तोड़फोड़ करी थी, तो मैटरनल एंडोमेट्रियल आर्टरियल, एंडोमेट्रियल में, एंडोमेट्रियम में जो मदर की आर्टरी थी ना वो टूट फूट गई और वो आगे से खुल जाती हैं। खुलने की वजह से मदर का खून यहां लगातार आता रहता है, इधर से आता है, कुछ वीन्स भी टूट फूट गई थी और यहां से फिर खून वापस जाता है मदर का, यहां से आ रहा है खून और यहां वापस जा रहा है। तो यहां से जब खून आ रहा है मदर का तो क्या लेके आ रहा है, ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स, और यहां पर ये मौजूद है। जितना भी ऑक्सीजन न्यूट्रिएंट्स है वो यहां से क्रॉस होता हुआ है बच्चे के आर्टरीज ऑफ वीन में चला जा रहा है और यहां से बच्चे में चला जा रहा है। तो मदर का खून इस कोरियोनिक विलाई की वजह से, यानी कि हम कह सकते हैं कोरियोन जो ऊपर की दो लेयर है, इनकी वजह से मदर का खून और बच्चे का खून आपस में मिक्सअप नहीं होते हैं, ठीक है। ये वाला हिस्सा क्या है, मैटरनल पोर्शन, ठीक है ना, मैटरनल पोर्शन है, और ये वाला किसका पोर्शन है, ये बच्चे का पोर्शन है, कोरियोनिक विलाई, फीटल पोर्शन। और ये दोनों मिल करके बेटा क्या बनता है, placenta बनता है। ये दोनों मिल करके क्या बनता है, placenta. Placenta में आधा पार्ट माँ का है, आधा पार्ट बच्चे का है। ये एक ऐसा स्ट्रक्चर बन गया है जहां पे खून का, न्यूट्रिशन का आदान प्रदान हो रहा है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ठीक है। कोरियोनिक विलाई जरूरी है, placenta बनेगा। और ये क्या है, placenta. तो मेरे ख्याल से placenta का स्ट्रक्चर अभी तक सुना बहुत होगा, लेकिन खून का आदान प्रदान कैसे होता है वो क्लियर कट पिक्चर दिमाग में सेट हो गया होगा। ठीक है, आगे आते हैं। Maternal and fetal blood vessel do not join, very important. Mother और बच्चे का जो ब्लड वेसल्स हैं, खून की जो नलियां होती हैं वो आपस में जुड़ती नहीं है। And the blood they carry does not normally mix, और जो खून वो कैरी करती हैं, जो खून होता है वो मिक्सअप नहीं होता है नॉर्मली। भाई कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो तो अलग बात है। Instead oxygen and nutrients in the blood of the mothers, बजाय इसके जो ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स मदर के ब्लड में है वो इंटरवाइलस स्पेस में डिफ्यूज होता है across the cell membrane into the capillary of the villi. ठीक है ना, तो कहना क्या चाह रहा है, oxygen nutrient in the blood of the mother's intravillous, जो मदर्स का जो इंटरवाइलस स्पेस है वहां डिफ्यूज हो जाता है। ठीक है, across the cell membrane into the capillary of the villi. तो डिफ्यूजन, डिफ्यूजन तो पता ही है, डिफ्यूजन क्या होता है, है ना, डिफ्यूजन पता है ना, एक जगह से दूसरी जगह, केवल जो चीज यहां पर है वो यहीं रहेगी, केवल कुछ चीजों का आदान प्रदान। मान लो यहां लिक्विड वन है, यहां लिक्विड टू है, तो ये लिक्विड आपस में नहीं जाएंगे, लेकिन इस लिक्विड के अंदर का सॉल्यूट इधर से इधर चला जाएगा। ठीक है, सिंपल। Placenta आ गया, placenta को मैंने समझा भी दिया कहीं ना कहीं, ये देखो पूरा बताया मैंने किस तरह बच्चा है ये, ये पूरा यहां से लेकर यहां तक का स्ट्रक्चर, ये देखो पूरा placenta है ये। ठीक है ना, ये amniotic fluid in amniotic cavity, ये फ्लूइड है, है ना, बच्चे जो बच्चेदानी बोलते हैं इसे। ठीक है, ये एलेंटॉइस वगैरह है, वो खैर अम्बिलिकल कॉर्ड आ गया, कोरियन ऊपर की जो परत है ये, ये कोरियन है, कोरियन आगे जाकर के कोरियोनिक विलाई में बदला हुआ है, यही पूरा स्ट्रक्चर थोड़ा बड़ा करके दिखा रखा है, यही क्या होता है, placenta होता है। तो placentation is the process, placentation मतलब placenta का बनना एक प्रोसेस है फॉर्मिंग द placenta. ठीक है, placenta का बनना placentation कहलाता है। The site of exchange of nutrients and waste between the mother and foetus, ये वह जगह है जहां पे बच्चे का और मदर के बीच में वेस्ट और न्यूट्रिएंट्स का एक्सचेंज होता है। The placenta also produces hormones, very important, last में आएगा। Placenta हार्मोन्स भी प्रोड्यूस करता है needed to sustain the pregnancy, जिससे कि जिसकी वजह से pregnancy सस्टेन कर सके, मेंटेन रहे नौ, नौ महीने तक। ठीक है ना। The placenta is unique because it develop from two separate individual. ये यूनिक चीज है, एक, एक ऐसी चीज है जो दो इंडिविजुअल से मिलके बनती है, the mother and the foetus. The mother and the foetus से मिल करके क्या बनता है, placenta बनता है। तो placenta उम्मीद कर रहा हूं अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, एक पार्ट है अपने पास अम्बिलिकल कॉर्ड, जिसे हम बच्चे की नाल भी कहते हैं, है ना। Placenta ठीक है, और अम्बिलिकल कॉर्ड से कनेक्ट होता है बच्चा, ठीक है, ये बच्चा आ गया यहाँ पर। तो अम्बिलिकल कॉर्ड क्या है? The actual connection between placenta and embryo, embryo और placenta के बीच में एक्चुअल कनेक्शन जो होता है वो अम्बिलिकल कॉर्ड ही होता है। The latter and later the foetus is through the umbilical cord. शुरुआत में एम्ब्रियो होता है तो एम्ब्रियो बोला गया, फिर बाद में एम्ब्रियो ही क्या बन जाता है, फीटस बन जाता है। तो बच्चे के बीच में और placenta के बीच में जो कनेक्शन है, जिस, अ, पाइप के थ्रू, उस पाइप का नाम क्या है? Umbilical cord, which develop from connecting stalk. जो स्टॉक था जो हमने देखा था पीछे, कनेक्टिंग स्टॉक जो होता है यहाँ पर, ये हम देख रहे थे कनेक्टिंग स्टॉक, ठीक है ना, कनेक्टिंग स्टॉक था ये, ठीक है, ये जो जोड़ है ये, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कनेक्टिंग स्टॉक शुरुआत में होता है, बाद में प्रॉपर शेप ले लेता है, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, अम्बिलिकल कॉर्ड कहते हैं, जो हमको फाइनली दिखाई पड़ता है डिलीवरी के समय। Okay, uh, umbilical cord which develop from the connecting stalk and is usually about 2 centimeter wide, लगभग 2 सेंटीमीटर चौड़ी होती है ये। अब आइडिया लगा लो, 50 सेंटीमीटर, 50 से 60 सेंटीमीटर की लेंथ है, 50 से 60 सेंटीमीटर की लेंथ होती है। The umbilical cord consist of 2 umbilical arteries, ध्यान रखेंगे क्वेश्चन है ये। अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर 2 आर्टरीज होती हैं that carry deoxygenated fetal blood to the placenta. ध्यान रखना, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जा रही हैं placenta के पास, एंड 1 अम्बिलिकल वीन, और एक वीन होती है that carries oxygen and nutrients acquired from the mother. एक वीन होती है अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर, आर्टरी और वीन के अंदर उल्टा उल्टा चल रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आर्टरी लेके जा रही है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड वीन लेके जा रहा है, ठीक है, और न्यूट्रिएंट भी लेके जा रहा है, acquired from mother's intravillous spaces into the foetus. तो वीन क्या लेके जा रही है, न्यूट्रिएंट और ऑक्सीजन, और दो आर्टरीज हैं वो क्या लेके जा रही है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और जो वेस्ट होता है वो लेके जा रही है अपना। क्लियर हो गया अम्बिलिकल कॉर्ड? ओके, हम्म, अब लास्ट में बेटा आता है hormones of placenta, very important. यहां से क्वेश्चन बेटा आ ही रहा है, मान के चलो। ये जो हार्मोन्स बार बार पढ़ाता हूं ना, फोकस दे रहा हूं, ये तुम्हारा जो वाला पार्ट है, कौन सा हार्मोनल चैप्टर वाला, 14 वाला, उसको भी कवर करता है ये, ठीक है। तो सबसे शुरुआत की बात करें placenta की, तो एचसीजी, ठीक है ना, ये placenta है, ये कोरियंस दे रखे हैं, ठीक है, placenta बन गया है। एचसीजी जो सिक्रीट होता है placenta से, वो रेस्क्यू करता है कॉर्पस ल्यूटियम को, बचाता है कि कॉर्पस ल्यूटियम टूटे नहीं, पढ़ चुके हैं हम लोग इसको, from degeneration until the third और फोर्थ मंथ ऑफ pregnancy, तीन से चौथे, तीन से चार महीने में ये रेस्क्यू करता है, बचाता है उसको, ठीक है। कॉर्पस ल्यूटियम जो ओवरी में है उसको बचाया इसने, और ये कॉर्पस ल्यूटियम साथ साथ में एक हार्मोन और सिक्रीट कर रहा है, कौन सा, रिलैक्सिन।
ओके, अब जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो क्या कर रहा है? वो प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन को सिक्रीट कर रहा है। किसको सिक्रीट कर रहा है? प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन को। ये दोनों मिलकर हार्मोन्स क्या करते हैं? Maintain endometrium of uterus during pregnancy. Pregnancy के समय एंडोमेट्रियम को मेंटेन करके रख रहे हैं। Help prepare mammary gland for lactation, mammary gland को तैयार करते हैं कि बच्चा आफ्टर बर्थ दूध पी सके। Prepare mother's body for birth of baby, और साथ साथ में मदर्स की बॉडी को तैयार करता है कि वो बच्चे को जन्म दे सके। आगे आते हैं रिलैक्सिन। रिलैक्सिन क्या काम कर रहा है? Increase flexibility of pubic symphysis, बता चुका हूं इसको मैं। Help dilate uterine cervix during labour, इसका काम लेबर के टाइम ही होता है मेनली। प्यूबिक सिम्फाइसिस को रिलैक्स करता है और सर्विक्स को डायलेट कर देगा, फैला देता है। एक हार्मोन और छोड़ता है, ह्यूमन कोरियोनिक सोमेटो, सोमेटोमेमेटोट्रोपिन, ठीक है ना, सोमेटोमेमेट्रो मैमोट्रोपिन हार्मोन, ठीक है ना। ये क्या, इसका क्या काम है? Help prepare mammary glands for lactation, enhances growth by increasing protein synthesis, growth को इनहेंस करता है बच्चे की, जिससे कि प्रोटीन सिंथेसिस की हेल्प से। Decrease glucose use and increase fatty acid use for ATP production, ATP production में हेल्प कर रहा है। एक और हार्मोन सिक्रेट होता है corticotropin releasing hormone, establish the timing of birth. अभी हम देखेंगे पार्ट्यूरिशन में इसका काम होता है कोर्टिकोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। ये एस्टेब्लिश करता है टाइमिंग ऑफ बर्थ, कि बर्थ किस समय होगा, और इंक्रीज सिक्रीशन ऑफ कॉर्टिसोल, और कॉर्टिसोल के सिक्रीशन को क्या कर रहा है, ये इंक्रीज करता है, ठीक है। तो ये हार्मोन्स है और उनके फंक्शंस हैं placenta के, पूछ लिए जाते हैं अक्सर, ठीक है। तो ये बेटा हमारा लेक्चर था, थोड़ा सा बड़ा था बट जरूरी था डिटेल में समझना, अदरवाइज ये टॉपिक क्लियर नहीं होता। इसके बाद जो लेक्चर है वो थोड़ा छोटा ही है। तो करना क्या है बेटा, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो, और ये अपना शानदार ऐप, ठीक है, यहाँ पे सारी चीजें एमसीक्यू वगैरह जो है मस्त करके लगाओगे तो एक एक चीज के ऊपर, पॉइंट के ऊपर मैं एमसीक्यू जब देता हूँ तो इसमें क्या रहेगा, एक एक पॉइंट के ऊपर एमसीक्यू रहता है, उसमें क्या है पूरा कॉन्सेप्ट क्लियरिंग काफी अच्छी हो जाती है, ठीक है। तो इसको पढ़ते रहें, और सबसे जरूरी चीज रिवीजन <laughs> ठीक है, सबसे जरूरी चीज क्या है, रिवीजन। रिवाइज करना है बेटा, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.